हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे और मेहनत से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। पिछले जितने भी लेक्चर्स हुए, किसी भी स्टूडेंट्स को कोई प्रॉब्लम थी बताइए। तो आज आपको हेडिंग दिख रही होगी ऊपर linear equations in two variables. तो आज एक नया चैप्टर शुरू से आपका स्टार्ट होने वाला है। तो जो स्टूडेंट्स अभी पिछले लेक्चर्स को कवर नहीं कर पाए हैं तो कोई बात नहीं, उसे आप कवर करते रहिए। यूट्यूब पे वो अपलोडेड है, वो सारे लेक्चर्स कहीं पर जाएंगे नहीं, ठीक है, वो उसको आप पढ़ते रहिए। लेकिन आप अब ये शुरू कर दीजिए linear equations in two variables. बहुत ही आसान सा चैप्टर है, छोटा सा चैप्टर है, बस थोड़ा सा ट्रिकी चैप्टर, आपको थोड़ा सा कुछ मेहनत करनी पड़ेगी हल्की फुल्की, क्योंकि अभी आप नए हैं। धीरे धीरे जब आप रिहर्सल कर लेंगे, हर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेंगे, तो आपके लिए चैप्टर बहुत ही आसान और हलवा हो जाएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं linear equations in two variable. तो जो linear equation in two variables है उसकी इक्वेशन क्या है, ठीक है। तो सबसे पहली बात यही है कि स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ, हेडिंग डालिएगा, standard form of, standard form of linear equation in two variables, ठीक। Standard form of linear equation in two variables, ठीक है। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है linear equation in two variables, जिसकी आप बार बार बात कर रहे हैं, जो चैप्टर का नाम है, जो चैप्टर का टॉपिक है, वो है linear equations in two variables. तो वो linear equation in two variables देखने में कैसा है, उसकी स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है। जैसे पॉलिनोमियल का हमने स्टैंडर्ड फॉर्म आपको बताया था, जनरल फॉर्म आपको बताया था, वैसे ही यहाँ पर standard form of linear equation in two variables वो दिखता कैसे है, तो वो होता है a x plus b y plus c is equals to zero. ये होता है आपका linear equations in two variables का स्टैंडर्ड फॉर्म और द जनरल फॉर्म, ठीक है। A x plus b y plus c is equals to zero, ठीक है। इसी को आप कहते, इसी को equation of, equation of straight line भी बोलते हैं, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन, इसी को इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन भी बोलते हैं। इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन भी, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन की भी general form a x plus b y plus c equals to zero ही होती है, ठीक है।
तो यानी इस linear equation of two variables दरअसल होता क्या है, वो एक स्ट्रेट लाइन फॉर्म करता है। जब आप इसका ग्राफ बनाते हैं तो एक स्ट्रेट लाइन फॉर्म करता है, यानी ये एक स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है। स्ट्रेट लाइन पूरा एक चैप्टर होता है मैथमेटिक्स में, आप पढ़ेंगे उसको क्लास एलेवेंथ में, मैं ही पढ़ाऊंगा, अगर आप पढ़ेंगे तो मैं खुद पढ़ाऊंगा उसको स्ट्रेट लाइन को, ये ठीक है। अब दरअसल सुनिएगा, ए बी एंड सी ये क्या है, ये आपके कॉन्स्टेंट्स होंगे, कॉन्स्टेंट्स, ये आपके कॉन्स्टेंट्स होंगे, ठीक है, कॉन्स्टेंट्स होंगे। कैसे कॉन्स्टेंट्स होंगे? These are real numbers. कैसे होंगे ये? रियल नंबर्स होंगे। कैसे होंगे? रियल नंबर्स होंगे, ठीक है। कैसे होंगे ये? रियल नंबर्स होंगे, ठीक है। ये कैसे होंगे? ए बी एंड सी ये कोई कांस्टेंट नंबर होगा जो कि कोएफिशिएंट्स होगा, जो कि कोएफिशिएंट होगा किसका? ए कोएफिशिएंट होगा एक्स का, वाई कोएफिशिएंट होगा, बी कोएफिशिएंट होगा वाई का, और सी अपने आप में एक कांस्टेंट नंबर होगा, एक कांस्टेंट नंबर होगा, ठीक है। अब सुनिएगा, अब सुनिएगा, A B and C are constants जो कि रियल नंबर्स होंगे, and A does not equals to zero और बी भी does not equals to zero, ठीक है। ए भी does not equals to zero और बी भी does not equals to zero, ना तो ए ज़ीरो होगा और ना ही बी ज़ीरो होगा। ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि अगर ए ज़ीरो हो जाएगा, देखिए अगर यहाँ पर ए ज़ीरो हो जाता है तो ए ज़ीरो होने का मतलब ये पूरा टर्म ज़ीरो हो जाएगा, तो इक्वेशन सिर्फ वाई की बनेगी, जो कि वाई सिर्फ वाई की इक्वेशन बनने का मतलब है इक्वेशन इन वन वेरिएबल हो जाएगी, इसलिए A does not equals to zero और बी भी does not equals to zero means B does not equals to zero. अगर बी ज़ीरो हो जाएगा तो ये ज़ीरो हो जाएगा पूरा, तो इक्वेशन इन एक्स बन जाएगी जो कि इक्वेशन इन वन वेरिएबल होगी। तो यहाँ तक किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है? A B C are constant, कैसे कांस्टेंट? रियल कांस्टेंट्स होंगे, these are real numbers and A does not equals to zero and B does not equals to zero, दोनों ही does not equals to zero होंगे। किसी को कोई प्रॉब्लम है यहाँ तक बताइए। ये जनरल इंफॉर्मेशन है about linear equation in two variables. इसमें ज़्यादातर बातें हम क्वेश्चन से ही करेंगे, ज़्यादातर जो हम बातें करेंगे इसमें हम क्वेश्चन से ही करेंगे। तो हम क्वेश्चन ले लेते हैं, कहाँ है क्वेश्चन? यहाँ है, अच्छा ये वाला है ना, ओके। देखिएगा question number one, question number one ये क्या है? Write in the form of, write in the form of in the form of a x plus b y plus c is equals to zero. ठीक है, किसके फॉर्म में लिखना है? A x plus b y plus c, यानी स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। किसको? पहला है x is equals to two y, x is equals to two y. इसको आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। किस फॉर्म में लिखना है? स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। अब स्टैंडर्ड फॉर्म कैसा होता है? इस प्रकार से होता है, ये होता है, ये होता है स्टैंडर्ड फॉर्म। ठीक है, इस तरह से लिखने से हम कैसे लिखेंगे देखिए, x टू वाई को इधर ले आई लेफ्ट हैंड साइड में तो माइनस टू वाई हो जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास x वाला टर्म मिल गया, ठीक है, y वाला टर्म मिल गया, ये भी ठीक है। हमारे पास ये कांस्टेंट c वाला टर्म नहीं है तो हमने यहाँ पर ज़ीरो लिख दिया, इज इक्वल्स टू ज़ीरो। तो हमारा ये जो आपको दिख रहा होगा, ये जो इक्वेशन दिख रही है, ये एक्सप्रेशन जो दिख रहा है, वो क्या इस तरह का नहीं दिख रहा है? क्या वो आपका स्टैंडर्ड इक्वेशन से, स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेरेबल नहीं दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है। ठीक है, तो आपका write in the form of standard form, तो स्टैंडर्ड फॉर्म में आपका ये लिखा गया। अब कोई प्रॉब्लम की बात यहाँ तक, स्टैंडर्ड फॉर्म में आपको लिखना था, स्टैंडर्ड फॉर्म में आपका।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question, question number second, question number second, second question है <clears throat> वो है two y minus three is equals to under root two x, under root two x. ठीक है, ये आपका क्वेश्चन है। तो हमारा काम हम जो है करते हैं कि स्टैंडर्ड फॉर्म में सारी चीज़ें लेफ्ट हैंड साइड में लिखी हुई हैं, राइट साइड में सिर्फ आपको ज़ीरो दिख रहा है। क्या दिख रहा है? ज़ीरो। तो हम भी जो है अपना स्टैंडर्ड फॉर्म में बदलने के लिए सारे टर्म्स को लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो हम क्या किए, यहाँ पे two y minus three minus root two x is equals to zero, equals to zero. ठीक है, अब देखिए x का जो कोएफिशिएंट है वो निगेटिव है, x कोएफिशिएंट जो निगेटिव है, हम ज़्यादातर ये कोशिश करते हैं कि x का कोएफिशिएंट पॉजिटिव रहे, इसके आ, कई बेनिफिट होते हैं। हालांकि x का कोएफिशिएंट निगेटिव है इससे भी कोई मतलब नहीं है, लेकिन x का कोएफिशिएंट पॉजिटिव रहे तो दिखने में भी ज़्यादा अच्छा लगता है और इसके बहुत सारे फ़ायदे भी होते हैं, वो फ़ायदे आप क्लास इलेवेंथ में पढ़ेंगे। लेकिन अभी आप समझ लीजिए कि निगेटिव की जहां आपको क्या करना है, पॉजिटिव, तो आप इक्वेशन के दोनों तरफ किससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस वन से। इक्वेशन के दोनों तरफ किसी भी सेम नंबर से मल्टीप्लाई करने पर इक्वेशन नहीं बदलती है, और ना ही इक्वेशन का ग्राफ बदलता है और ना ही इक्वेशन का सॉल्यूशन बदलता है। ठीक है, तो आपने दोनों तरफ क्या किया, माइनस वन से या माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये माइनस में था प्लस में हो गया, रूट टू एक्स क्या हो गया, रूट टू एक्स, ये प्लस में था माइनस में हो गया, माइनस टू वाई, ये माइनस में था थ्री प्लस थ्री हो गया, जीरो में तो कोई परिवर्तन कोई चेंज नहीं होगा। ये आपका इसका आंसर आ गया in the standard form. Next question, question number third. Question number third है आपका x by two minus y by three minus y by three equals to five. क्या करिए, इसको सब्ट्रैक्ट कर लीजिए आप, क्या हो जाएगा three x, three x minus two y minus two y upon, upon three two ज़ा सिक्स इज इक्वल्स टू फाइव। ठीक, अब सिक्स फाइव ज़ा थर्टी उधर ले लीजिए, three x minus two y, six five ज़ा थर्टी उधर जाएगा, थर्टी इधर आएगा तो minus thirty, minus thirty equals to zero, ये आपका स्टैंडर्ड फॉर्म में आ गया। तो सारी चीज़ें एकदम क्लियर होंगी आपको, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे हम लोग बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए इसमें आपको क्वेश्चन ही करना है, कंसेप्ट बहुत ज़्यादा नहीं है, कंसेप्ट बहुत ज़्यादा नहीं, क्वेश्चन आपको ही करना है। दिल मेरी ना सुने, दिल की मैं ना सुनूं, दिल मेरी ना सुने, दिल की मैं ना सुनूं। कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, सारी चीज़ें एकदम क्लियर रहेंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। ठीक है, आपको सिर्फ ध्यान से पढ़ना है, ध्यान से देखते चलिए। बहुत आसान सा ये चैप्टर है, बस थोड़ा सा आपको अपना दिमाग साथ में लेकर के चलना है। ठीक है, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा थोड़ा हम लोग धीरे धीरे पढ़ेंगे। ठीक है, धीरे धीरे पढ़ेंगे और सारी चीज़ें पढ़ेंगे, क्योंकि सारा एक साथ तो आप पढ़ भी नहीं पाएंगे, इसलिए हम लोग धीरे धीरे चीज़ों को पढ़ेंगे। ठीक है, क्वेश्चंस करते चलेंगे। Questions is much more important than concept. Concept का सही यूज़ होना बहुत ज़रूरी है, वो क्वेश्चन के द्वारा ही होता है। तो क्वेश्चन नंबर टू है, the cost of a notebook, the cost of a notebook, cost of a notebook is twice the cost of a pen, is twice, twice the cost of a pen, twice the cost of a pen. ठीक, यानी जो नोटबुक का कॉस्ट है वो पेन की कॉस्ट का डबल है। ठीक है, write a linear equation in two variables, write a linear equation, equation in two variables, in two variables, in two variables to represent this statement, two variables to represent this statement, statement. चलिए, नोटबुक की जो कॉस्ट है वो कॉस्ट ऑफ अ पेन से डबल है, ठीक है। तो हम लोग मान लिए कि cost of a pen, cost of a pen क्या है, एक्स रुपीज, ठीक, एक्स रुपीज, ठीक है, X rupees. And cost of a, cost of a notebook, cost of a notebook वो मान लिए हम लोग वाई रुपीस, क्या मान लिए, वाई रुपीस, ठीक है। देखिएगा ध्यान से, देखिए ध्यान से देखिए, कॉस्ट ऑफ अ पेन को हमने एक्स रुपीज़ मान लिया, कॉस्ट ऑफ अ नोटबुक को हमने वाई रुपीज़ मान लिया, और कहा गया है cost of a notebook is twice the cost of a pen, यानी जो नोटबुक की कॉस्ट है वो पेन की कॉस्ट का डबल है, और पेन की कॉस्ट कितनी है, एक्स रुपीज़, पेन की कॉस्ट का डबल कर देंगे तो हमें नोटबुक की कॉस्ट मिल जाएगी, यानी वाई मिल जाएगी। यानी अगर हम पेन की कॉस्ट का डबल करेंगे यानी टू एक्स कर देंगे, क्या कर देंगे, टू एक्स कर देंगे, तो हमें किसकी कॉस्ट मिल जाएगी, वाई मिल जाएगा, जो कि किसकी कॉस्ट है, कॉस्ट ऑफ अ नोटबुक है। But this is not in the standard form, तो हमें इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने की ज़रूरत है। तो हम लोग क्या करेंगे, two x minus Y, two x minus Y plus zero is equals to zero भी लिख सकते हैं, या अगर आप चाहें स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं लिखना, क्योंकि हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए बोला नहीं गया है, सिर्फ टू वेरिएबल्स में लिखना है, तो two x minus y is equals to zero, आप बस इतना ही लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है बताइएगा। बहुत ही छोटी सी चीज़ है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। कहीं से किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में तो बताइएगा। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे अब, और वो नेक्स्ट क्वेश्चन है indicate the values of A B and C, indicate the values of A B and C, यानी हमें ए बी और सी की वैल्यू निकालनी है नेक्स्ट क्वेश्चन में। किसकी वैल्यू, ए बी और सी की वैल्यू निकालनी है। देखिएगा, देखिएगा, हम्म, थर्ड क्वेश्चन, डिस्टरबेंस थी थोड़ी सी, कोई बात नहीं। Indicate the values of A B and C, किसकी वैल्यूज, इंडिकेट, सिंडिकेट बैंक नहीं, indicate the Values of A B and C, indicate the values of A B and C. इनकी आपको क्या निकालनी है, इनकी आपको वैल्यू बतानी है और वो क्वेश्चन आपके सामने है, देखिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है minus two x plus three y is equals to twelve, equals to twelve, ठीक है। हमें ए बी और सी की वैल्यू निकालनी है, तो इसकी वैल्यू निकालने से पहले आप समझ लीजिए कि आपको इक्वेशन को स्टैंडर्ड फॉर्म में सेट करना होगा, स्टैंडर्ड फॉर्म में सेट करना होगा, ठीक। स्टैंडर्ड फॉर्म में सेट करने के लिए minus two x plus three y minus twelve equals to zero हो जाएगा। अब अब कुछ लोग कहेंगे कि सर ये माइनस यहाँ पे लगा है एक्स के कोएफिशिएंट में, तो माइनस से, अ, जो है left hand side right hand side में मल्टीप्लाई करके इसको पॉजिटिव कर लिया जाए, तो ऐसा आप नहीं कर सकते। अभी आप नहीं कर सकते क्योंकि अभी आपसे ए बी और सी की वैल्यू पूछी गई है। हालांकि आपके ऐसा करने से इक्वेशन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ए बी और सी की वैल्यूज़ पर तो फ़र्क पड़ जाएगा। और हमसे ए बी और सी की वैल्यू ही पूछी है, तो हम ऐसा काम नहीं करेंगे कि इन्हीं पर प्रभाव पड़ जाए, ठीक है। तो आपका जो ए की वैल्यू यहाँ पर है वो है minus two, minus two, B की वैल्यू है प्लस थ्री, बी की वैल्यू है आपकी प्लस थ्री, सी की वैल्यू है आपकी माइनस ट्वेल्व, सी की वैल्यू है माइनस ट्वेल्व। कई लोग गलती करते हैं और सी की वैल्यू यही ट्वेल्व रख देते हैं डायरेक्ट, तो जबकि आप पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में सेट करना होगा, उसके बाद ही ए बी और सी की वैल्यू निकालनी होगी। क्वेश्चन इसमें है second, x minus y by two minus five equals to zero. बताइए अब इसमें ये कुछ लोग कहेंगे डिवाइड में रखा हुआ है, आप इसको सॉल्व कर लीजिए। नहीं, कोई सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल आपके स्टैंडर्ड फॉर्म के तरीके से दिख रहा है। हम ए बी और सी की वैल्यूज़ के साथ खिलवाड़ अभी नहीं कर सकते क्योंकि हमें उसी की वैल्यूज़ चाहिए, ठीक है। अब देखिए इसको क्या लिखेंगे, x minus one by two y नहीं लिख सकते क्या? और हमने आपको बताया, हमने ये तो नहीं कहा है, हमने आपको देखिए हमने इसलिए लिखा भी दिया है ए बी एंड सी क्या है, रियल नंबर्स हैं। ऐसा नहीं है कि ए बी और सी सिर्फ इंटीजर्स होंगे, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। इसलिए आपको यहाँ पर समझने की ज़रूरत है कि ये वन बाई टू लिखा हुआ है तो इसका ये मतलब नहीं कि ये स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है, ये बिल्कुल ही स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा गया है, क्योंकि जो यहाँ पर आप देख रहे होंगे माइन ये बी की जो वैल्यू है वो माइनस वन बाई टू है, जो कि एक रेशनल नंबर है और रेशनल नंबर रियल नंबर ही होता है। तो हमने आपको बताया था कि ए बी सी और क्या होने चाहिए, रियल नंबर्स होने चाहिए, ठीक है।
ऐसा नहीं है कि आपका यहाँ पे वन बाय टू लिखा हुआ है तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, समझ में आ रही है ना बात। वन बाय टू यहाँ पे लिखा हुआ तो भी ये स्टैंडर्ड फॉर्म ही है, स्टैंडर्ड फॉर्म ही है। कुछ लोग ऐसा करेंगे कि यहाँ पे टू को हटाने की कोशिश करेंगे और इधर इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, फिर जो है टू इधर ले जाएंगे, इसको सब्ट्रैक्ट करके सबका जो, सबका जो कोएफिशिएंट है ए बी और सी की वैल्यू को इंटीजर्स की फॉर्म में लाएंगे। ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ए बी और सी इंटीजर्स तो नहीं है, हमने पहले आपको बता दिया ए बी सी और ए बी सी इंटीजर्स नहीं है, वो क्या है, वो रेशनल भी नहीं है, वो सीधे क्या है, रियल नंबर्स हैं, रियल नंबर्स हैं, क्या है, रियल नंबर्स हैं, यानी ये स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा है और वन बाई टू क्या है, रियल नंबर है, ठीक है। और minus five equals to zero. अब आप देखिए ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू वन है, ठीक, बी की वैल्यू क्या है, minus one by two, minus one by two, C की वैल्यू क्या है, माइनस फाइव, सी की वैल्यू क्या है, माइनस फाइव, ठीक, यहाँ तक कोई problem. Next question number third, question number third है आपका y is equals to, y is equals to x by two. इसको आपको सबसे पहले किस में लिखना होगा, स्टैंडर्ड फॉर्म में, स्टैंडर्ड फॉर्म में, ठीक है, स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखिए। तो आप क्या कर सकते हैं, आप टू को इधर ले आइए, चलिए टू को इधर कर दिए तो टू वाई, ठीक है, इज इक्वल्स टू एक्स हो गया, two y is equals to x हो गया। अब आप क्या कर सकते हैं, two y minus x is equals to zero, ये आप लिख सकते हैं इक्वल्स टू ज़ीरो, ठीक है। आप इसको और भी लिख सकते हैं, two y minus x plus zero is equals to zero, ऐसे भी लिख सकते हैं, है कि नहीं, है कि नहीं, बताइएगा, कोई दिक्कत है यहाँ से। चलिए अब आपकी जो, हाँ रुकिए, मैं इसको इधर लिख लेते हैं ना, इसको x वाले को पहले लिख लेते हैं, तो minus x minus x plus two y plus zero is equals to zero, ठीक। तो ये क्या हो गया, a की वैल्यू आपकी माइनस वन हो गई, b की वैल्यू आपकी टू हो गई और c की वैल्यू आपकी ज़ीरो हो गई। सारी चीज़ें क्लियर हैं, ठीक है, सारी चीज़ें क्लियर हैं, सारी चीज़ें क्लियर हैं। उम्मीद है सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी, कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, है ना। समझ में आ रहा है आपको, आपको समझ में आ रहा है सबको? चलिए ठीक, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। गाना गाते हुए नहीं बढ़ेंगे, शांति से आगे बढ़ेंगे, हंगामा नहीं करेंगे, गाना नहीं गाएंगे, हैं, आगे बढ़ते चलेंगे।
और भी सुनसान लग
आ?
और भी सुनसान लग रही है।
ठीक, यहाँ तक आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
सारी चीज़ समझ में आ रही हैं। क्वेश्चंस हम लोग करते रहेंगे, आगे भी करते चलेंगे, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा क्वेश्चंस हम लोग करते चलेंगे, है ना। टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है आपको, तक हम हैं तब तक नो टेंशन। टेंशन को बैठा दीजिए कहीं, उसको पेंशन दीजिए। टेंशन से कह दीजिए कि आपका कार्यकाल ख़त्म हो गया है, आप बैठ जाइए और आप पेंशन लीजिए। पेंशन को दीजिए वृद्धा पेंशन योजना के तहत पेंशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number fourth, question number fourth, question number fourth. The cost of a ball pen is, the cost, the cost of a ball pen is, ball pen is रुपया पाँच, रुपया पाँच लेस देन रुपया पाँच less than half of the cost of a fountain pen, half of the cost of a, half of the cost of a fountain pen, fountain, fountain pen. ठीक, write this equation as a linear equation in two variable. ठीक, write, write this equation, write this statement, write this statement कर लीजिए, statement, write this statement, statement as linear equation, linear equation in two variables, in two variables, ठीक है, in two variables, ठीक है। कहा गया है cost of a ball pen is पाँच रुपया less than half of the cost of a fountain pen, यानी फाउंटेन पेन के आधे से भी पाँच कम है बॉल पेन की कीमत। Write this equation as a linear equation in the two variables, ठीक है। तो सॉल्यूशन देखिए बहुत आसान है सब। मान लिया, आ, cost of fountain pen, cost of Fountain pen, cost of fountain pen is equal to x रुपया, एक्स रुपया मान लिया, ठीक है। और मान लिया कॉस्ट ऑफ, और मान लिया cost of ball pen, cost of ball pen, ball pen की जो कॉस्ट है, cost of ball pen is equals to Y रुपया, वाई रुपया। Cost of a ball pen is Y रुपया। तो आपको जो ऊपर स्टेटमेंट दिख रहा है वो क्या है कि जो बॉल पेन की कीमत है, यानी जो बॉल पेन की कीमत है, यानी जो वाई है, वो फाउंटेन पेन की कीमत के आधे से भी पाँच कम है। यानी फाउंटेन पेन की कीमत है एक्स रुपया, एक्स रुपये के आधे से भी पाँच कम है, आधे से भी पाँच कम है, आधे से भी पाँच कम है, ठीक है। यानी बॉल पेन की जो कीमत है वो फाउंटेन पेन की कीमत के आधे से भी पाँच कम है। लेकिन इनको आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने की कोशिश कीजिए तो y is equals to क्या हो जाएगा, x minus ten upon two, x minus ten upon two, x minus ten upon two. तो ये क्या हो जाएगा आपका टू वाई, इतनी आवाज़ हो रही है क्या बताएं, two y is equals to x minus ten. सब आते भी हैं जब पढ़ाते हैं। आप क्या करेंगे, y को उधर ले जाइए तो x minus two y minus ten is equals to zero. यह आपका क्या हो गया, linear equation in two variables for this statement, for this statement, इस स्टेटमेंट के लिए यह आपका linear equation in two variables हो गया है, ठीक है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी स्टूडेंट को बताइए। चलिए क्लियर है सारी चीज़ें, सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आ रहे हैं, ठीक है।
तो यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं, है ना,
अब थोड़ा सा ग्राफ के बारे में बात करेंगे, ग्राफ बनाया कैसे जाता है। Linear equation in two variables का जो ग्राफ है वो बनाया कैसे जाए, इस पर थोड़ा सा विचार विमर्श कर लिया जाए, है ना। विचार विमर्श करेंगे इस पर थोड़ा सा, और बहुत ही आसान तरीके से हम आपको ग्राफ बनाना बताएंगे। बहुत ही आसान तरीके से हम आपको ग्राफ बनाना बताएंगे मेरे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे दोस्तों, नन्हे मुन्ने साथियों, है ना, है ना, है कि नहीं ना, नैना है ना, नैना है ना, छी छी, इतना गंदा, छी छी।
हंसिए मत आप लोग, हंस क्यों रहे हैं? हम्म, क्यों हंस रहे हैं आप लोग? ठीक है, हंसिए मुस्कुराइए, ठीक है। तो ग्राफ के बारे में क्वेश्चन से ही हम लोग बात करेंगे कि draw the graph of linear equation कैसे बनता है। चलिए, draw the graph of graph of linear equation, linear equation in two variables, in two variables, ठीक है। ग्राफ अब बनाएंगे, क्या बनाएंगे अब? अब ग्राफ बनाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन से ही समझेंगे। जैसे पहला कहा गया है, पहला कहा गया है कि y minus x is equal to two का आप क्या बनाइए, ग्राफ बनाइए। क्या बनाइए आप? ग्राफ बनाइए। तो उसका सबसे आसान तरीका है, सबसे आसान तरीका है कि आप पह-, आप पहले x को ज़ीरो रख दीजिए, x को ज़ीरो रखिए और y की वैल्यू निकालिए। x को ज़ीरो रखा, x को ज़ीरो रखिए तो y की वैल्यू निकालिए। x को ज़ीरो रखने पे y minus zero is equal to two, तो y की वैल्यू क्या आ गई, टू। यानी x को ज़ीरो रखने पे y की वैल्यू क्या आ गई, टू। इसको डिब्बे में कर लीजिए बंद, डिब्बे में कर लीजिए इसको बंद, ठीक ठीक। अब दूसरा काम आप करिए कि आप y को ज़ीरो रखिए। क्या रखिए, y को ज़ीरो रखिए और x की वैल्यू निकालिए। Zero minus x is equals to two, zero हमने y की वैल्यू रखा, minus x is equals to two, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू। तो x की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू। इसको आप एक और डिब्बे में बंद कर लीजिए, ठीक है। दो डिब्बे हैं आपके, दोनों में खूब खूबसूरत सा आपका गिफ्ट है। गिफ्ट क्या है, x और y की दो वैल्यूज़, ठीक है। और दो वैल्यूज़ के सहारे से हम लोग ग्राफ बनाएंगे। चलिए क्या बनाएंगे, ग्राफ। ग्राफ बनाएंगे, अच्छे बच्चे बन जाएंगे, ग्राफ बनाएंगे। वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक। वन टू थ्री फोर, चलिए कोई बात नहीं। Minus one, minus two, minus three, minus four, इन सब का गैप इक्वल होना चाहिए, नहीं हो पाता है तो उसमें मेरी गलती है। Minus one, minus two, minus three, देखिएगा आप सबसे पहले कहा गया है ज़ीरो टू, एक्स और वाई ज़ीरो टू। तो पहला जो पॉइंट है पी वन जो हमें खोजना है वो क्या है, zero comma two. Zero comma two कहाँ मिलेगा, वाई एक्सिस पे। ये है ज़ीरो और ये है टू, ये पॉइंट हमको मिल गया। ठीक, अब देखिए पी टू जो हमको खोजना है वो पी टू क्या है, एक्स की value minus two comma zero, minus two comma zero, यानी एक्स एक्सिस पे माइनस टू और ज़ीरो, यानी ये है, ये पॉइंट मिल गया, ये पॉइंट आपका मिल गया। अब इन दोनों पॉइंट को आप मिला दीजिए, इन दोनों पॉइंट को आप मिला दीजिए और इसको आगे लेते जाइए, ठीक, और इसको पीछे लेते जाइए, और इसको पीछे लेते जाइए। लाइन सीधी नहीं हो रही होगी तो माफ़ कर दीजिएगा हमको, ठीक। तो ये जो आपका ग्राफ बना है वो किसका ग्राफ है, y minus x is equal to two का graph. Very simple, very simple, ठीक है, वेरी सिंपल। सब चीज़ें यहाँ पर क्लियर होंगी, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम आपको यहाँ तक नहीं है। एक और इसी में आप ग्राफ बना दीजिए, जैसे हमने कहा है टू एक्स, क्वेश्चन यहाँ पर टू ले लेते हैं, two x, two x plus y is equals to three, is equals to three. तो सबसे पहले x को रखे ज़ीरो, x को रखे ज़ीरो, तो यहाँ पे रख दिए ज़ीरो, तो y की वैल्यू आ गई क्या, थ्री, रख दिया ना ज़ीरो, तो ये पूरा ज़ीरो हो गया। y की वैल्यू कितनी आई, थ्री, तो y की वैल्यू थ्री आ गई। इसको एक डब्बे में कर लिया हमने बंद, मिठाई के डिब्बे में कर लिया बंद, ठीक। अब क्या करते थे, अब y की वैल्यू क्या रखते थे, ज़ीरो। अब y की वैल्यू यहाँ पे रखते थे ज़ीरो, तो two x is equal to three हो जाता, x की वैल्यू कितनी आती, three by two, three by two. यानी जो दूसरा हमको डिब्बा मिलता, दूसरा डिब्बा मिलता, उस दूसरे डिब्बे में क्या होता, उस दूसरे डिब्बे में x की वैल्यू होती थ्री बाई टू और y की वैल्यू होती क्या, ज़ीरो। Y की वैल्यू हमने ज़ीरो रखी थी, y की वैल्यू हमने ज़ीरो रखी, तब x की वैल्यू ये आई, x की वैल्यू ज़ीरो रखी, y की वैल्यू ये आई। अब देखिएगा x ज़ीरो वाई थ्री कहाँ मिलेगा, y three ये है, वाई थ्री ये है, वाई थ्री ये है, ठीक है, एक्स ज़ीरो वाई थ्री ये है, ठीक है। अब एक्स थ्री बाई टू कहाँ होगा, ये है, ये है, x three by two comma zero ये है, ठीक। अब इस दोनों को आप मिला दीजिए और इसको पीछे लेते जाइए, कहाँ, इधर, इसको टहलाइए, घुमाइए, मौज मस्ती कराइए और नीचे आ जाइए। ये आपका ग्राफ बन गया। और ये जो ग्राफ है वो किसका ग्राफ है, two x plus y, two x plus y is equal to three का ग्राफ है। सारी चीज़ें क्लियर दिख रही हैं? हेलो, सारी चीज़ें क्लियर हैं? देखिएगा, सारी चीज़ें क्लियर दिख रही हैं, क्लियर है सारी चीज़, ये सब दिख रहा है क्लियर।
Okay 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 okay, ठीक है, यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम इसको थोड़ा सा मिटाते हैं, इधर के पोर्शन को हटाते हैं थोड़ा सा, ठीक है, इधर के पोर्शन को भी हटा देते हैं, ठीक है। ये दोनों पोर्शन हमने हटा दिए। अब देखिएगा, अब कहा गया है थर्ड कि y is equals to x का ग्राफ बनाइए, y is equals to x का ग्राफ। सबसे पहले हम x की वैल्यू क्या रखते थे, ज़ीरो। X की वैल्यू हमने ज़ीरो रखी तो y की वैल्यू, x की वैल्यू ज़ीरो रखी तो y की वैल्यू अपने आप ज़ीरो आ गई। क्या आ गई, तो y की वैल्यू भी ज़ीरो आ गई। तो एक डिब्बे में आपका क्या मिल गया, ये मिल गया, ठीक है, एक डिब्बे में ये मिल गया। अब देखिएगा, अब देखिएगा कि आपने x की वैल्यू ज़ीरो रखी तो y की वैल्यू ज़ीरो आ गई। अब y की वैल्यू ज़ीरो रखेंगे तो x की वैल्यू भी ज़ीरो आ जाएगी, तो दोनों कहानी तो सेम हो गई, कहानी तो सेम हो गई। चाहे आप x की वैल्यू ज़ीरो रखिए, y की वैल्यू ज़ीरो आ जाएगी, ज़ीरो ज़ीरो ही एक जो यहाँ पर आपको कोऑर्डिनेट मिलने वाला है वो आपका पी पॉइंट पी वन क्या मिलेगा, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो ये मिलेगा। यानी कि अब आपका ज़ीरो के अलावा भी आपको कुछ लेना पड़ेगा यहाँ पर। अब आपका सिर्फ ज़ीरो से काम नहीं चलने वाला, अब आपको ज़ीरो के अलावा भी यहाँ पर एक चीज़ लेनी होगी। अब देख लीजिए, हमने x की जहाँ सपोज किया वन रखा, हमने x की जहाँ वन रखा, x की जहाँ वन रखा तो y की वैल्यू भी क्या आ गई, y की वैल्यू भी आ गई वन, तो y की वैल्यू आ गई वन, ठीक है। यानी एक और डिब्बे में आपको क्या मिला, एक्स वन वाई वन, कि पी टू की वैल्यू क्या हो गई, वन कामा वन, ठीक है। यानी कि, यानी कि एक पॉइंट आपको मिल गया जीरो कामा जीरो और दूसरा वन कामा वन, तो जीरो कामा जीरो ये है, वन और वन कामा वन ये है, ये है, ये है आपका वन कामा वन, ये क्या है आपका, ये क्या है आपका one comma one, one comma one, ठीक है। आप इसके इसको मिलाइए, इससे इसको मिलाइए और लेते जाइए मिला के और इसको पीछे लाइए, ठीक है। तो ये जो आपकी लाइन है ये है y is equals to x की लाइन, ठीक है, y is equals to x की लाइन। समझ में आ गई बात। अब आ जाइए फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन है y is equals to minus x, y is equals to minus x, y is equals to minus x।
Y is equals to minus x, ठीक है। तो आप देखिएगा x की वैल्यू हमने क्या रखी, ज़ीरो, x की वैल्यू हमने ज़ीरो रखी तो y की वैल्यू फिर से ज़ीरो आ गई यहाँ पर भी। तो एक डिब्बे में तो इनका काम हो गया। अब तो आपको दूसरा नंबर चॉइस करना ही पड़ेगा, दूसरा नंबर चॉइस करना ही पड़ेगा। तो आपने फिर से क्या किया, फिर से मान लिया हमने कि x की वैल्यू हमने टू रख ली, मान लीजिए हमने x की वैल्यू क्या रख ली, टू रख ली, टू रख ली x की वैल्यू, तो y की वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू, क्या आ गई, माइनस टू। तो दूसरे डिब्बे में आपका ये आ गया, दूसरे डिब्बे में आपका क्या आ गया, ये आ गया। ये दूसरे डिब्बे में मिठाई का ये डिब्बा है, मिठाई का बॉक्स है, ठीक है। दूसरे बॉक्स में आपका आ गया ये, पहले में ये था, दूसरे में आपका ये आ गया। यानी P1 जो था वो क्या था, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो आ गया, ठीक। और P2 जब हमने x की वैल्यू टू रखी तो y की वैल्यू माइनस टू आ गई, ठीक है। तो ये क्या हो गया, two comma minus two, two comma minus two आ गया, यानी दो पॉइंट हमको यहाँ पे मिल गए। यानी फिर से ये पॉइंट मिला zero comma zero, two comma minus two कहाँ पर होगा, टू ये है आपका, टू ये है, माइनस टू आपका यहाँ ये है, ठीक है। तो आप ऐसे लेते जाइए, ऐसे मिलाइए, ऐसे मिलाइए, ये आपका एक पॉइंट, ठीक। अब आप इनको ऐसे मिलाइए, ऐसे, ठीक, और ऐसे आप इनको, ऐसे आप इनको पीछे लेते जाइए, ऐसे आप इनको इधर लेते जाइए, ठीक है। तो ये आपके जो स्ट्रेट लाइन बन रही है, स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन होती है, ये स्ट्रेट लाइन ही जाएगी, ऐसा नहीं कि कर्व चला जाएगा, ठीक है, स्ट्रेट लाइन ही ये जाने वाली है, ठीक है। तो ये, ये जो लाइन आपको दिख रही है, ये, ये आपकी है y is equals to minus x की लाइन, ठीक है। उम्मीद है सारी चीज़ें यहाँ पर आपको समझ में आ रही होंगी। हमने एक ग्राफ नहीं बनाया है, बट आपको कंसेप्चुअली अपने माइंड को जो है डिस्क्रीट करके सारी चीज़ों को समझना ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ तक निकालने का तरीका आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। यहाँ पर हमने छोटी सी बात की है, ज़्यादा बड़ी बात नहीं की है, स्टैंडर्ड फॉर्म की बात की है, थोड़ा सा ग्राफ के बारे में बात की है। आप नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में हम कुछ कंसेप्चुअल ग्राफ के बारे में बात करेंगे, कुछ कंसेप्चुअल ग्राफ, उसके बाद सॉल्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, इक्वेशन के सॉल्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे कि ग्राफिकल तरीके से सॉल्यूशन कैसे निकलता है, और भी डिफरेंट तरीके हम आपको बताएंगे सॉल्यूशन निकालने के। तो हमारे साथ बने रहिए, और जिस स्टूडेंट्स ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और लाइक और शेयर आप करते रहें।
हेलो मेरे प्यारे दोस्तों और मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आप लोग कैसे हैं?
Thank you so much.
उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे और मेहनत से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। तो linear equations in two variables पे हमने पिछले लेक्चर्स में बात की थी आपके साथ।
स्टैंडर्ड इक्वेशन हमने बताया था और ग्राफिकल क्वेश्चंस कराए थे, ग्राफ कैसे बनाए जाते हैं इस पर हमने फोकस किया था। ठीक है, तो उसी सिलसिले में हम लोग आगे बढ़ते हैं और हमारी कोशिश रहेगी कि इस लेक्चर में हम linear equations in two variables complete कर पाएँ। ठीक है, आपका अगर साथ रहा तो ज़रूर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक, तो चलिए लिखिए आप, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। Graph of x is equals to k, graph of x is equals to k is, is, is a, is a straight line, is a straight line, straight line parallel to, parallel to y axis, parallel to y axis। यानी x is equals to k, x is equals to k जो इक्वेशन है उसकी जो ग्राफ आएगी वो एक स्ट्रेट लाइन होगी और किसके पैरेलल होगी, y axis के पैरेलल होगी। ठीक है, अब दूसरा इसमें देखिएगा, graph of y is equals to k is a straight line parallel to x axis। क्या? पैरेलल टू x axis, किसके पैरेलल होगी, x axis के। यानी y is equals to something का ग्राफ जो होगा, y is equals to something का जो ग्राफ होगा वो किस एक्सिस के पैरेलल होगा, x axis के पैरेलल होगा, x axis के पैरेलल होगा। जैसे हम एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाते हैं। Example x plus five is equals to zero, x plus five is equals to zero, यह आपका इक्वेशन है और कहा गया इस इक्वेशन का ग्राफ बनाइए आप कार्टेशियन प्लेन पर। किस पर? कार्टेशियन प्लेन पर आप एक इस इक्वेशन की ग्राफ बनाइए। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप करेंगे इसमें x is equals to minus five, कितना आया, x is equals to minus five आया। यानी ये इक्वेशन तो x के टर्म में है, ये linear equation in two variables नहीं दिख रही है, फिर भी हमसे कहा जा रहा है कि इस इक्वेशन की आप ग्राफ बनाइए कहाँ पर, कार्टेशियन प्लेन में। ठीक है, कार्टेशियन प्लेन पे। ठीक,
तो आपको ये देखकर समझ आ रहा होगा कि अगर हम इसको इक्वेशन इन टू वेरिएबल के फॉर्म में लिखना चाहें तो x plus zero y, x plus zero y plus five is equals to zero लिख सकते हैं। X plus zero y plus five is equals to zero लिख सकते हैं in the standard form. Standard form में इसको इस तरीके से लिखा जा सकता है अगर हम इसको linear equation in two variables में कन्वर्ट करें तो, ठीक है, कन्वर्ट करें तो। अब देखिएगा यहाँ पर x की वैल्यू क्या है, माइनस फाइव। x की वैल्यू क्या है, माइनस फाइव है। X की वैल्यू क्या दी गई है, माइनस फाइव है। अच्छा, यहाँ पर y की वैल्यू पे क्या कोई बाउंडेशन है? Y की आप कुछ भी वैल्यू रखें, ये टर्म तो हमेशा ज़ीरो ही होगा, ये टर्म तो हमेशा ज़ीरो ही होगा। यानी x is equals to minus five, x is equals to minus five और y is equals to आप कुछ भी रख दें, y is equals to कुछ भी आप रख दें तो भी, y is equals to कुछ भी आप रख दें तो भी ये टर्म क्या होगा, ज़ीरो, और आपकी ये इक्वेशन बरकरार रहेगी। जैसे हम इस इक्वेशन की ग्राफ बनाकर आपको बताते हैं, आप समझ जाएंगे, आप समझदार हैं इतने, ठीक है। देखिएगा ये है आपका कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम या कार्टेशियन प्लेन, कुछ भी बोल लीजिए आप, ठीक है। ये आपका है, यह है वाई एक्सिस, यह है आपका एक्स एक्सिस, ठीक है, एक्स एक्सिस, ये आपकी ओरिजिन, ठीक, ये आपकी origin one two three four five six seven, चलिए one two three four five, ठीक, one two three four five minus में, one two three four five minus में, ठीक, यानी one two three four five six seven, ठीक, one two three four five, ठीक, minus one minus two minus three minus four minus five. अब यहाँ minus one minus two minus three minus four minus five, ठीक, यहाँ माइनस सिक्स भी लिख लीजिए, आ जा रहा है, ठीक है, ठीक। अब देखिए, अब कहा गया, अब यहाँ पर देखो कहा जा रहा है कि x is equals to k जो है वो उसकी जो ग्राफ आएगी, x is equals to k की जो ग्राफ आएगी वो एक स्ट्रेट लाइन होगी और parallel to y axis, parallel to y axis, किसके, y axis के पैरेलल, यानी x is equals to minus five यहाँ पर आया, क्या आया, माइनस फाइव। तो हमने यहाँ पर माइनस फाइव ले लिया। अब according to the first statement x is equals to minus five एक स्ट्रेट लाइन होगा जो वाई एक्सिस के पैरेलल होगा। तो हमने इसको यहाँ से पास किया लाइन को और वाई एक्सिस के पैरेलल हमने इसको ड्रॉ कर दिया। वाई एक्सिस के पैरेलल, ये वाई एक्सिस था, इसके पैरेलल ड्रा कर दिया। तो ये आपका x is equals to minus five का क्या आ गया, x is equals to minus five का आपका ये ग्राफ आ गया। अब आपको दिख रहा होगा कि ये जो ग्राफ है, ये जो ग्राफ है इसमें y की, y की सभी वैल्यूज़ इंक्लूड हैं। x की सिर्फ क्या वैल्यू है, x की वैल्यू सिर्फ माइनस फाइव है। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर कि ये जो ग्राफ है x is equals to minus five का, हम यहाँ पर माइनस फाइव का बना रहे हैं। अब देखिएगा इस सभी लाइन पर एक, एक सभी लाइन के, इस सभी लाइन पे जितने भी पॉइंट हैं उन सब का x coordinate क्या है, माइनस फाइव। अब y coordinate इन सब का कुछ भी है, चाहे y coordinate यहाँ देखिए कुछ भी है, चाहे जो ले लीजिए, चाहे जो ले लीजिए। ऐसा क्यों, y coordinate इंडिपेंडेंट क्यों है, y coordinate इंडिपेंडेंट क्यों है, y coordinate इंडिपेंडेंट क्यों है? देखिए ये, ये जो इक्वेशन है कब वैलिड होगी, अच्छा x is equal to minus five पे तो वैलिड होगी, तो यहाँ पर हमने माइनस फाइव लिख दिया, ठीक, माइनस फाइव, और यहाँ पर y की वैल्यू कुछ भी आ जाए, कोई भी वैल्यू आ जाए y की, plus zero into any real number, कोई भी रियल नंबर आ जाए यहाँ पर तो, तो इसकी वैल्यू ज़ीरो होगी, plus five is equal to zero, plus five is equal to zero, तो ये तो ज़ीरो होगा, minus five plus zero plus five is equal to zero, तो ये आपका सेटिस्फाइड होता है। यानी y की कोई भी रियल वैल्यू हो, y की कोई भी रियल वैल्यू रखी जा सकती है, इसलिए, इसलिए जो x is equal to something का ग्राफ आता है वो y axis के पैरेलल आता है, ठीक है, क्योंकि जब x is equal to something होता है तो y इंडिपेंडेंट हो जाता है, y की वैल्यू आप कुछ भी रख सकते हैं, y की वैल्यू आप कुछ भी रख सकते हैं। अगर x is equal to something का ग्राफ है तो आप y is equal to, y is equal to कुछ भी रख सकते हैं, ठीक है, कुछ भी रख सकते हैं, एनी रियल नंबर रख सकते हैं। इसीलिए इसी कारण की वजह से, इसी वजह से जो x is equal to something का ग्राफ आता है वो y axis के पैरेलल होता है, क्योंकि आपने x तो फिक्स कर दिया, आपने x कोऑर्डिनेट को फिक्स कर दिया, लेकिन जो y कोऑर्डिनेट है वो इंडिपेंडेंट है, वो कोई भी रियल नंबर हो सकता है। उम्मीद है अब आपको समझ में बातें आ गई होंगी। अब जो दूसरा स्टेटमेंट है उस दूसरे स्टेटमेंट को भी हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है।
मान लिया कि y is equals to minus three है, y is equals to क्या है, माइनस थ्री। तो आपका व-, अब कहा गया है कि y is equals to something का ग्राफ जो होगा वो x axis के पैरेलल होगा। ऐसा क्यों कहा जा रहा है? ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि y is equals to minus three यहाँ पर है। देखिए y is equals to minus three यानी y coordinate तो आपका फिक्स हो गया, y coordinate तो आपका फिक्स हो गया, लेकिन x coordinate आपका कोई भी रियल नंबर हो सकता है, क्योंकि अभी आप इसको स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो आप स्ट्रेट लाइन का फॉर्म जो होता है वो linear equation in two variables ही होता है। वन वेरिएबल की equation, linear equation, one variable, one variable की इक्वेशन वो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन नहीं होती है, वो तो एक पॉइंट होता है, वो एक कोऑर्डिनेट होता है, ठीक है। लेकिन जब आप linear equation in two variables में जाते हैं तभी वो स्ट्रेट लाइन का फॉर्म लेता है। अब देखिएगा इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, ज़ीरो इंटू एक्स लिख सकते हैं plus y plus three is equals to zero लिख सकते हैं। लेकिन हमारा y coordinate तो फिक्स हो गया माइनस थ्री, y coordinate तो फिक्स हो गया। अब x की जहाँ पर आप कोई भी वैल्यू रखेंगे, x की जहाँ पर आप कोई भी रियल नंबर रखेंगे, आपका ये दोनों नंबर मिलके इस पूरे इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे, ठीक है। इसी वजह से जो y is equal to something का ग्राफ आता है, y is equal to something का ग्राफ जो आता है वो x axis के, x axis के क्या होता है, पैरेलल होता है, x axis के पैरेलल होता है ये ग्राफ, ठीक। Y is equal to something का जो ग्राफ होता है, ठीक, y is equal to यहाँ पर है, y is equal to minus three का ये ग्राफ था आपका, y is equal to minus three का आपका ये ग्राफ था। यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर दिख रही हैं आप लोगों को, यस, ठीक। यानी graph of x is equal to something is a straight line parallel to y axis, parallel to y axis और passing through k, passing through k, ये भी आप लिख सकते हैं, इसमें ऐड कर सकते हैं पासिंग थ्रू के, क्योंकि x is equal to k है तो x is equal to minus five था तो passing through minus five, y is equal to minus three था पासिंग थ्रू माइनस थ्री। तो आप यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं passing through, passing through k, कहाँ से पास होगा, यहाँ पे k है तो पासिंग थ्रू k, कोई नंबर होगा तो वहाँ से ये पास होगा, ठीक है, पासिंग थ्रू k। यहाँ तक क्लियर है सारी चीज़ें। अब इस ग्राफ को बने रहने दें और वन सेकेंड, इस ग्राफ को बने रहने दिया जाएगा, जबकि इस दोनों जो एग्जाम्पल्स हैं वो आपको समझ में आ गए हैं, ठीक।
अभी और समझ में आ जाएगा आपको। यानी जो x is equal to something का ग्राफ होगा वो y axis के क्या होगा, पैरेलल, ठीक। और y is equal to something का जो ग्राफ होगा वो x axis के क्या होगा, पैरेलल। और क्यों होगा ये भी हमने आपको बता दिया है, क्योंकि उस जहाँ पर वो ज़ीरो है ना, वो ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, और जब वो ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो उस वहाँ पर y और x की कोई भी रियल वैल्यू रखेंगे आंसर तो ज़ीरो ही आएगा। अब कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं इसके बेसिस पर। देखिए, draw the graph, draw the graph किसका है, two x plus four is equals to three x plus one, इसका ग्राफ बनाइए आप। अब देखिए ये जो आपको इक्वेशन दिख रही है वो linear equation in one variable है, और वन वेरिएबल की equation equation of straight line नहीं होती है। इसलिए अगर हमें इसे स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है तो हमें इसे linear equation in two variable के फॉर्म में पहले लाना होगा, linear equation in two variable के फॉर्म में लाना होगा। लेकिन हम जान गए हैं, यहाँ से, यहाँ से हम जान गए स्ट्रेट लाइन में कैसे रिप्रेजेंट करना है, तो अब आप चाहे two linear equation in two variables में लाइए या फिर ना लाइए, क्योंकि अब तो आप जान ही गए हैं कि हमें स्ट्रेट लाइन बनाना है और स्ट्रेट लाइन कैसे बनती है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस और पैरेलल टू वाई एक्सिस, क्योंकि अब हम उसी तरह का फॉर्म यहाँ पर निकालते हैं। ठीक है, चलिए ये टू एक्स उधर गया तो कितना हुआ, three x minus two x is equals to four minus one, तो आ गया x is equals to three, x is equals to three, क्या आ गया, x is equals to three. ठीक, अब x is equals to something का जो ग्राफ है, अब x is equals to three ये तो एक पॉइंट है, ये तो एक पॉइंट है, लेकिन इन एक्चुअल हमें स्ट्रेट लाइन रिप्रेजेंट करना है, तो स्ट्रेट लाइन रिप्रेजेंट करने के लिए इसे linear equation in two variables में लिखते हैं। Linear equation in two variables में लिखते हैं, कैसे लिखते हैं हमने आपको पीछे बता दिया कैसे लिखते हैं, लेकिन अब आपको ये ज़्यादा नहीं सोचना है। अब ये अगर इसको स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है तो ये जो बातें कही गई इसको ध्यान में रखना है कि x is equals to k, k की जहाँ थ्री है तो इज ए स्ट्रेट लाइन, वो स्ट्रेट लाइन होगा पैरेलल टू वाई एक्सिस के और passing through k, passing through k कहाँ से पास होगा, k से पास होगा, ठीक, k से पास होगा। तो x is equals to three, x is equals to three, तो passing through three, passing through three, passing through three. अब x is equals to something है तो किसके पैरेलल, y axis के पैरेलल, यानी ये है, ये।
ये है x is equal to three का ग्राफ। ठीक, अब आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका two y plus three is equal to nine, ठीक, इक्वल्स टू नाइन। अब two y is equal to क्या हो गया, nine minus three is equal to six, तो y is equal to क्या हो गया, three, y is equal to भी थ्री आ गया, y is equal to भी थ्री आ गया है। तो अब y is equal to three एक ऐसा ग्राफ होगा जो थ्री से पास होगा और y is equal to something है तो x axis के पैरेलल होगा, passing through three, passing through three and parallel to x axis, parallel to x axis. ठीक, सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं, कोई दिक्कत होगी तो आप हमसे पूछ लीजिएगा। ठीक, तो ये y is equal to three का ये ग्राफ। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को, सारी चीज़ें क्लियर हैं, सारी चीज़ें क्लियर दिख रही हैं। तो x is equal to k जो है वो स्ट्रेट लाइन होगा पैरेलल टू y axis, और y is equal to something का ग्राफ अगर आपको दिख जाए तो वो स्ट्रेट लाइन होगा पैरेलल टू x axis. बस इतना आपको ध्यान में रखना है। अब आपको ये ध्यान नहीं रखना है कि उसे linear equation in two variables में बदलना है कि नहीं, उसे linear equation in two variables में बदलने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब इसे linear equation in one variable ही रहने दीजिए। लेकिन अगर आपको कहा गया है कि इसे कार्टेशियन प्लेन पर रिप्रेजेंट कीजिए, इसे स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में रिप्रेजेंट कीजिए, तो आप इस चीज़ को याद कर लीजिए। ठीक है, अब आपको दोबारा से इसको टू वेरिएबल में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको ये चीज़ें आती हैं। अगर आपको ये चीज़ें नहीं आती हैं तो फिर तो आपको linear equation in two variables के फॉर्म में लिखना पड़ेगा। और कल जैसा कि हमने आपको बताया था ग्राफ बनाने का तरीका, उस तरह से आपको ग्राफ बनाना पड़ेगा। इसलिए ग्राफ बनाने की आसानी के लिए linear equation in one variable का शॉर्टकट है ये दोनों स्टेटमेंट्स। ठीक है, अब आप समझ गए होंगे, आप समझदार हैं। अब हम लोग और आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं। इसको भी रब कर दे रहे हैं।
समझ में आ रहा है सारी चीज़? ठीक है, तो आप लाइक कर दीजिए, शेयर भी करते रहिए, सबको पता चले, सबको समझ में आना चाहिए। और कोई अगर प्रॉब्लम अगर आपको होती है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, बिना किसी शर्म के, बिना किसी शर्म से, शर्म के आप हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। शर्माइए बिल्कुल नहीं, हम आपको खाएंगे नहीं, ठीक है, हम आपको डस नहीं लेंगे, ठीक है, बिल्कुल नहीं शर्माइए। अब आगे क्वेश्चन करते हैं, वो क्वेश्चन क्या है, represent the following equations, represent, represent, represent the following equations, the following equations on, on the number line, on the number line as well as, as well as, as well as represent the following equation on the number line as well as on the Cartesian plane, on the Cartesian plane, Cartesian plane, ठीक, ये चीज़ है आपकी, ठीक है। अब देखिए किसको रिप्रेजेंट करना है। फर्स्ट है x is equals to 2, x is equals to 2, x is equals to 2, ये एक पॉइंट है। x is equals to 2 क्या है, एक कोऑर्डिनेट है, एक पॉइंट है, ठीक है, 2, ठीक, x is equals to 2, ये नंबर लाइन पर ही मिलता है, ठीक है, नंबर लाइन पर ही ये मिलता है। लेकिन अगर इसे इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स के फॉर्म में लिखा जाए तो ये कार्टेशियन प्लेन पे मिलेगा और स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन बनाते हुए नजर आएगा, ठीक है। तो दोनों चीज़ें हम यहाँ पर करते हैं आपके लिए। ये आपकी एक्स एक्सिस, ये आपकी Y axis, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, जॉगिंग नहीं कर रहे हैं, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, ठीक, 1 2 3 4 5 6, One two three four five six, ठीक, minus one minus two minus three minus four minus five minus six, यहाँ भी minus one minus two minus three minus four minus five और माइनस सिक्स, ठीक है। X is equal to two को इस कार्टेशियन प्लेन पर भी रिप्रेजेंट करना है और एक ये स्ट्रेट लाइन हम आपका बना रहे हैं, ये नंबर लाइन आपका बना रहे हैं, नंबर लाइन, ठीक है। इस नंबर लाइन पर भी आपको रिप्रेजेंट करना है। यहाँ पर होता है ज़ीरो आपका, ठीक, यहाँ होता है वन टू थ्री फोर, इस तरह से minus one minus two minus three minus four, इस तरह से होता है, ठीक है। अब x is equal to two को अगर नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना है तो ये तो एक पॉइंट है जो कि x axis पर है, ये देखिए x is equal to two, ये आपका पॉइंट है x is equal to two. लेकिन कहा जाए इसे कार्टेशियन प्लेन पर रिप्रेजेंट कीजिए तो आप समझदार हैं कि आकी इसे एक स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है जो कि इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स का होगा। लेकिन यहाँ पर x is equal to something लिखा हुआ है तो हमें टू इक्वेशन बनाने की ज़रूरत नहीं है। x is equal to something का हमें ट्रिक आता है, वो क्या है, parallel to y axis. x is equal to two पर जाइए, x is equal to two पर जाइए और पैरेलल टू वाई एक्सिस एक ग्राफ ड्रा कर दीजिए ऐसे। तो ये हो गया x is equal to two का graph on the Cartesian plane, on the Cartesian plane and on the number line, and on the number line दोनों जहां पर हो गया ये काम आपका, ठीक। अब नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड, वो है y plus three is equal to zero. तो इससे आपको क्या मिला, y is equal to minus three मिला, ठीक। Y is equal to क्या मिला, माइनस थ्री। अब नंबर लाइन पे ये तो एक पॉइंट है जो कि नंबर लाइन पर होगा, तो नंबर लाइन पर आपने यहाँ पर लिख दिया y is equal to क्या, y is equal to minus three. ये तो एक पॉइंट होगा, y is equal to something, x is equal to something, ये तो एक कोऑर्डिनेट है, एक पॉइंट है जो कि x और y axis पर मिलेंगे। लेकिन अगर इनको स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है तो आप इनको इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स के फॉर्म का मानते हुए, बनाते हुए या ये ट्रिक लगाते हुए आप स्ट्रेट लाइन की फॉर्म लिखेंगे, स्ट्रेट लाइन। अब y is equal to minus three का मतलब क्या है कि आप y is equal to minus three, y is equal to minus three यहाँ पर है, y is equal to minus three आपका ये है, ये है आपका, ये क्या है आपका, ये कौन सा पॉइंट है आपका, y is equal to minus three. तो y is equal to minus three पर जाएंगे और parallel to x axis, parallel to x axis passing through minus three, minus three से पास करते हुए, ठीक, माइनस थ्री से पास करते हुए पैरेलल टू एक्स एक्सिस, ये आपका बन गया y is equal to minus three. हमने शायद बनवाया अभी था पीछे, यही ग्राफ था, ठीक। यहाँ तक कोई दिक्कत किसी भी स्टूडेंट को बताइएगा, सारी चीज़ें क्लियर हैं, सारी चीज़ें क्लियर दिख रही नहीं है।
ठीक है, यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर दिख रही हैं आपको, कोई प्रॉब्लम है, कोई प्रॉब्लम कहीं पर भी किसी भी स्टूडेंट
नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले हम इस क्वेश्चन को रब कर दें, ठीक। इस क्वेश्चन को हम मिटा दें, रब कर दें, ठीक, सारी चीज़ें क्लियर होंगी। बस आपको ये ऊपर वाले जो दो, दो लाइनें लिखी दिख रही हैं वो आपको दिमाग में बैठा लेना है कि अगर आपको x is equal to कुछ दिख गया तो आपको एक स्ट्रेट लाइन खींचनी है ग्राफ पेपर पर जो किसके पैरेलल हो, वाई एक्सिस के पैरेलल होनी चाहिए। पासिंग थ्रू कहाँ पे, पासिंग थ्रू जो वही x is equal to लिखा हुआ है ना वहीं से पास होनी चाहिए। ऊपर क्या लिखा हुआ है, के, तो के से पास होना चाहिए। अब कहीं x is equal to two लिखा है तो टू से पास होनी चाहिए, x is equal to five लिखा है तो फाइव से पास होनी चाहिए। ठीक है, बात समझ में आ रही है ना, बात समझ में आ रही है, क्लियर सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं। बस यही ऊपर की दो लाइनें आपको दिमाग में बैठा लेनी है एकदम अच्छे तरीके से, ठीक है, क्योंकि हम वो x is equal to something जो है ना उसको हम इक्वेशन इन टू वेरिएबल्स का फॉर्म का मान रहे हैं, इसलिए हम ऐसा काम कर रहे हैं, अदरवाइज हम ऐसा काम नहीं करते। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन करेंगे। Write the equation, write the equation of the line, equation of the line that is parallel to, that is parallel to x axis and passing through the point x axis and passing through the point। ठीक है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस है और पास हो रही है कहाँ से, ये देखिएगा आप। पहला है ज़ीरो कॉमा थ्री, ये दूसरा है आपका ज़ीरो कॉमा फोर, तीसरा है आपका थ्री कॉमा फाइव, चौथा है आपका minus four comma minus three. ठीक है, ये आपको है दिया गया है और ये क्वेश्चन आपको करना है। चलिए कैसे करना है, कहा गया है कि write the equation of the line that is parallel to x axis and passing through the point. देखिए एक लाइन की इक्वेशन लिखनी है। लाइन की क्या लिखनी है? इक्वेशन लिखनी है जो कि पैरेलल किसके? एक्स एक्सिस के, एक्स एक्सिस के पैरेलल है। एक्स एक्सिस की जो पैरेलल होता है, आप दिख रहा होगा एक्स एक्सिस के पैरेलल, तो y is equal to something का ग्राफ होता है। तो y is equal to something का ग्राफ होता है। देखिए अब इस ये जो ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है, ये एक उस इक्वेशन की लाइन पे पास हो रही है जो एक्स एक्सिस के पैरेलल है, और एक्स एक्सिस के अगर कोई लाइन पैरेलल है तो उसका equation y is equal to k होता है, y is equal to k होता है। तो ये इस पॉइंट से अगर वो लाइन पास हो रही है तो उस लाइन की इक्वेशन क्या हो जाएगी, y is equal to k means ये y coordinate ये है, ये है आपका y coordinate, तो ये थ्री, ये इक्वेशन हो गई, ये इक्वेशन ऑफ द लाइन हो गई which is parallel to x axis and passing through the point zero comma three, passing through the point zero comma three, ठीक है। तो y is equal to three, आप ग्राफ बनाकर भी चेक कर सकते हैं, जैसे हम यहाँ पर बना भी दे रहे हैं, आपको दिखा दे रहे हैं, ठीक। जैसे y is equal to three यहाँ पर होगा, y is equal to three यहाँ पर होगा। अब ये देखिए, ये है आपका ये graph y is equal to three का, which is parallel to x axis. हमसे कहा गया उस लाइन की, उस लाइन की इक्वेशन बताइए जो कि एक्स एक्सिस के पैरेलल है और zero comma zero comma three से पास हो रही है, जीरो कामा थ्री से पास हो रही है। तो इसकी इक्वेशन क्या होगी, y is equal to three. हमने आपको पहले बताया एक्स एक्सिस के अगर पैरेलल कोई ग्राफ कोई लाइन है उसकी इक्वेशन क्या होगी, y is equal to something. तो y is equal to something means y is equal to three, क्योंकि जीरो कॉमा थ्री से ये पास हो रही है। अब आप देखिएगा, अब जीरो कामा फोर से पास हो रही है तो जीरो कामा फोर से पास हो रही है पैरेलल टू एक्स एक्सिस, अभी भी वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस ही है, और अगर पैरेलल टू एक्स एक्सिस है तो y is equal to something का ग्राफ होगा, तो y is equal to four. और आप इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, y is equal to four यहाँ कहीं होगा सपोज कर लीजिए, तो ये आपका ग्राफ होगा y is equal to four का, ठीक है, और यहाँ पे जीरो कामा फोर आपका मौजूद होगा। अब इस पर आ जाइए, अब कहा गया उस इक्वे उस लाइन की इक्वेशन बताइए, उस लाइन की इक्वेशन बताइए जो इस कोऑर्डिनेट से पास हो रही है और पैरेलल टू एक्स एक्सिस है। पैरेलल टू एक्स एक्सिस दिखते ही आपको समझ में आ गया कि y is equal to something का ग्राफ है। तो y is equal to something, तो y is equal to यहाँ पर समथिंग में क्या है, y coordinate, y coordinate है आपका फाइव, y coordinate है आपका फाइव। हमने आपको बताया था, हमने आपको बताया था कि अगर y is equal to something का ग्राफ है फिर आप x कुछ भी रख सकते हैं, x वन रख दीजिए, टू रख दीजिए, थ्री रख दीजिए, कोई भी रियल नंबर आप रख सकते हैं, क्योंकि x के रखने पर वो पूरा टर्म मैंने आपको बताया था, वो पूरा टर्म क्या हो जाएगा, जीरो ही रहेगा, वो पूरा टर्म क्या रहेगा, जीरो ही रहेगा। अब यहाँ पर आपका जीरो कामा फोर है, अब यहाँ पर कोई भी रियल नंबर कामा फोर रहेगा तो भी यही इक्वेशन बनेगी, ठीक है, बात समझ में आ रही है।
यहाँ पर कोई भी रियल नंबर कॉमा थ्री रहेगा तो भी यही ग्राफ बनेगा, तो भी यही ग्राफ बनेगा, क्योंकि इस, इस नंबर से, इस नंबर से कोई फ़र्क पड़ने वाला ही नहीं है, क्योंकि इस नंबर से अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे zero into zero into x करेंगे, ज़ीरो इंटू एक्स, तो एक्स आप कुछ भी रख दीजिए वो पूरा टर्म तो ज़ीरो का ज़ीरो ही रहेगा। अब यहाँ पर आर कामा अगर फोर है तो भी आपका यही ग्राफ है, आर मीन्स रियल नंबर। तो यहाँ पर क्यों नहीं, अब यहाँ पर आर कामा फाइव अगर है, फाइव से पास हो रहा है तो भी आपका यही, यही ग्राफ होगा, यही ग्राफ होगा जो हम नीचे बना दे रहे हैं आपका। फाइव इक्वल टू फाइव यहाँ पर है तो आपका ऐसा ग्राफ होगा, क्योंकि पैरेलल टू एक्स एक्सिस है, ठीक है। इसकी वैल्यू से कोई भी मतलब नहीं है, क्योंकि पैरेलल टू एक्स एक्सिस है तो इसके, इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, समझ रहे हैं ना आप। क्योंकि y is equal to five देख लीजिए आप, आप यहाँ से समझ लीजिए, y is equal to five हमने लिखा, y is equal to five हमने लिखा, ठीक है। अब इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में आइए, स्टैंडर्ड फॉर्म में आइए तो क्या लिखेंगे, zero into x plus y minus five is equal to zero, यही तो लिखेंगे, यही तो लिखेंगे। अब, अब ये इक्वेशन, इस इक्वेशन को कौन कौन सेटिस्फाई करेगा। अब x की जहाँ पर आप कोई भी वैल्यू रख दीजिए, ये पूरा टर्म तो ज़ीरो ही होगा, यानी x जो कोऑर्डिनेट है कोई भी रियल नंबर हो सकता है, x कोऑर्डिनेट है वो कोई भी रियल नंबर हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन y का, y के ऊपर पूरा दारोमदार है, क्योंकि y की वैल्यू फिक्स है, y की वैल्यू फाइव, तो r comma five coordinate, r comma five coordinate से पास, y equal to five है, r comma five से पास होने वाली यही लाइन है, ठीक है। अब थ्री कामा फाइव यहाँ कहीं होगा, थ्री कामा फाइव यहाँ कहीं होगा, इसी लाइन पर होगा, कोई भी रियल नंबर कामा फाइव, कोई भी रियल नंबर कामा फाइव इसी लाइन पर ही होगा। तो आर कामा फाइव से पास होने वाली ये लाइन है which is parallel to x axis. अब आप ये देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए, ये भी, ये, ये भी जो, ये भी जो पॉइंट है आपका, ये किस लाइन पर है, उस लाइन पर है जो एक्स एक्सिस के पैरेलल है, एक्स एक्सिस के पैरेलल है। एक्स एक्सिस के अगर पैरेलल कह दिया तो y is equal to something की वो इक्वेशन है, ठीक है। तो y is equal to something means y is equal to यहाँ पे क्या है, माइनस थ्री, माइनस थ्री। तो आप इसका ग्राफ कैसे बनेगा, इसका ग्राफ कुछ ऐसे बनेगा, माइनस थ्री नीचे होता है तो नीचे, और यहाँ से पास हो जाएगा आपका, ठीक। यहाँ तक किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है तो बताइए, किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम तो बताइए, ठीक है। अगर कह दिया एक्स एक्सिस के पैरेलल है तो उसकी equation y is equal to something ही होगी, y is equal to something ही होगी, ठीक है। और ये कोऑर्डिनेट्स आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। कोऑर्डिनेट कैसे हो सकते हैं, रियल नंबर, क्योंकि उस रियल नंबर से मल्टीप्लाई करने पर वो टर्म तो ज़ीरो ही होना है, वो टर्म तो ज़ीरो ही होना है, यानी x यहाँ पर कुछ भी आप रख दीजिए ये पूरा टर्म तो ज़ीरो ही होना है। कई बार मैंने आपको बता दिया है, अब आपको बात समझ में आ गई होगी कि x coordinate से कोई मतलब ही नहीं है यहाँ पर, यानी x कुछ भी रख दिया जाए उससे कोई मतलब नहीं है, सारा दारोमदार यहाँ पे y है, y पे अगर x axis के पैरेलल है तो ठीक, समझ में आ गई बात, देख लेते हैं।
यहाँ तक सारी चीज़ें आपको क्लियर हैं, कहीं पर कोई प्रॉब्लम आपको नहीं है।
ठीक है, इसको रब करते हैं और आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चंस कीजिए, क्वेश्चंस करेंगे आपको सारी चीज़ें समझ में आती रहेंगी कि हमने कई एग्जाम्पल्स आपको दे दिए, कई एग्जाम्पल हमने आपको दिए, कई क्वेश्चन कराए। ठीक है, अब आपको सारी चीज़ें समझ में आ जानी चाहिए। ठीक है, ठीक है ना। अब एक क्वेश्चन मैं आपको दूंगा, वो क्वेश्चन आप खुद से करेंगे। क्या करेंगे? खुद से ट्राई करेंगे। ठीक है, मैं आपको एक क्वेश्चन देने जा रहा हूँ, वो आप पहले स्वयं से ट्राई करेंगे। ठीक है, पूछेंगे नहीं और खुद से ट्राई करेंगे। चलिए, ये क्वेश्चन है आपका, हम्म, ये क्वेश्चन है ना, चलिए ठीक। देखिए क्वेश्चन क्या है आपका, if the graph of the equation, if the graph of the equation 4x plus 3y is equals to 12 cuts the coordinate axis, cuts the coordinate axis, coordinate axis, axis at A and B, कहाँ पे काट रही, A और B पे। Then hypotenuse of right angle triangle, then hypotenuse, hypotenuse of right angle triangle, of right angle triangle, right angle triangle AOB is of length, AOB, AOB is of length, ये आपको बताना है क्या लेंथ होगी। ठीक है, चलिए तो हमें जो क्वेश्चन दिया गया है वो है कि ग्राफ ऑफ द इक्वेशन, इसकी ग्राफ है, इस इक्वेशन की ग्राफ बनानी है जो कोऑर्डिनेट एक्सिस यानी एक्स और वाई एक्सिस को ए और बी पर कट करते हैं, then hypotenuse of the right angle A O B जो बन रहा है उसकी लेंथ क्या होगी, ये हमसे पूछ रहे हैं। यानी कि आपका ये क्या है, Cartesian coordinate system, Cartesian coordinate system आपका है, ठीक, ठीक है। ये वन आपका ओ होता है ओरिजिन, ठीक, ये आपका वाई एक्सिस, ये आपका X axis, two three four five, one two three four five, one two three four five, one two, काफ़ी नज़दीक हो गया ना, टू थ्री फोर फाइव, चलिए one two three four five, one two three four five, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus one, minus two, minus three, minus four और माइनस फाइव। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है आपको बताइए, कोई प्रॉब्लम किसी भी स्टूडेंट को यहाँ तक है बताइएगा, कोई प्रॉब्लम है, कोई प्रॉब्लम किसी भी स्टूडेंट को यहाँ तक है बताइएगा। अब इसका हमको ग्राफ ही तो बनाना है, इसका हमको ग्राफ ही तो बनाना है। वो ग्राफ क्या है, four x plus three y plus three y is equals to twelve, यही है। सबसे पहले ग्राफ बनाने के लिए हमने क्या कहा था, एक्स को आप कर दीजिए ज़ीरो, एक्स को आप क्या कर दीजिए ज़ीरो, एक्स को हमने यहाँ पर ज़ीरो रखा तो क्या आया, three y is equals to twelve, three y is equals to twelve. Disturbance की वजह से माइक ऊपर करनी पड़ती है थोड़ी सी, है ना। Three y is equals to twelve, तो यहाँ से y की वैल्यू जो आ गई वो फोर आ गई, यानी x इक्वल्स टू ज़ीरो और y is equals to four. ये आपका क्या हो गया, डिब्बे में बंद, ठीक है ना। यह आपका एक कोऑर्डिनेट मिल गया, ठीक है। लेकिन हमें अगर स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करना है तो कम से कम दो कोऑर्डिनेट की ज़रूरत होती है। तो हमने पहले x को ज़ीरो बताया था करने के लिए, उसके बाद y को ज़ीरो, ठीक, y को ज़ीरो। अब इसमें y is equal to zero रखिए, y is equal to zero हमने रखा तो x की क्या वैल्यू आएगी, four x is equal to twelve, x is equal to क्या आ जाएगा थ्री, यानी x is equal to क्या आ जाएगा थ्री। ये एक और कोऑर्डिनेट आपका मिल गया, ठीक। यानी ज़ीरो, यहाँ से क्या निकला आपका ज़ीरो कॉमा फोर, यहाँ से क्या निकला आपका थ्री कॉमा ज़ीरो, ठीक। यानी ज़ीरो कॉमा फोर यहाँ पे वाई एक्सिस पर होगा, ये आपका है ज़ीरो कामा फोर और थ्री कामा ज़ीरो आपका ये एक्स एक्सिस पे होगा, ठीक। तो ये आपका ए मान लिया, ये आपका बी मान लिया, ठीक। अब आप इस दोनों को क्या कीजिए, ज्वाइन कीजिए, इस दोनों को ज्वाइन कीजिए, ये आपका स्ट्रेट लाइन बनेगा, स्ट्रेट लाइन बनेगी। स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है, इक्वेशन किसकी है, four x plus three y is equal to twelve की ये इक्वेशन है, ठीक है, ट्वेल्व की ये इक्वेशन है, ठीक है। लेकिन हमसे A O B, A O B right angle triangle के हाइपोटेन्यूज के बारे में पूछा है, तो ये आपका कहाँ थ्री है, यहाँ से यहाँ तक आपका क्या है, फोर है। तो ये आपको निकालना है ए बी की लेंथ। तो ए बी स्क्वायर क्या हो जाएगा आपका, पाइथागोरस थ्योरम से ए बी स्क्वायर क्या हो जाएगा, O A square plus O B square, ठीक। A B square, O A क्या, O A square means four, four का स्क्वायर, और ये आपका थ्री का स्क्वायर, तो ए बी स्क्वायर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव। तो ए बी की जो वैल्यू आएगी वो क्या आ जाएगी, फाइव यूनिट, फाइव यूनिट ये आपका आंसर हो जाएगा। यहाँ तक किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है बताइएगा, किसी स्टूडेंट को कोई दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम है, सारी चीज़ें क्लियर हैं।
चलिए ठीक है, यहाँ तक क्लियर है सारी चीज़ें। अब हम लोग
जो बात करेंगे वो सॉल्यूशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से करेंगे। किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, सॉल्यूशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे, ठीक है, सॉल्यूशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे, ठीक, कि लीनियर इक्वेशंस के सॉल्यूशंस कैसे निकलते हैं, सॉल्यूशंस होते क्या हैं, कैसे निकलते हैं, अभी तक आप कर क्या रहे थे, वही सारी चीज़ें आपको हम बताएंगे। तो अब हम लोग जो बात करेंगे, चौक किधर गया, चौक इधर है, सॉल्यूशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, किसके, सॉल्यूशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे। सॉल्यूशन, तो सॉल्यूशन होता क्या है, सॉल्यूशन होता क्या है, लीनियर इक्वेशन का सॉल्यूशन क्या होता है, यानी x और y की, की वैल्यू क्या रखी जाए जो इक्वेशन को सेटिस्फाई कर दे, ठीक है। Pair of values of x and y which satisfies the equation is called the solution of the linear equation, ठीक, लीनियर इक्वेशन। तो आप कहेंगे कि Pair of values of x and y which satisfies, which satisfies the equation, which satisfies the equation is called, is called solution, is called solution of linear equation, linear equation in two variables, in two variables। ठीक है, ये आपको बात समझ में आ गई। यानी x और y की वैल्यू क्या रखी जाए ताकि आपका इक्वेशन सेटिस्फाइड हो जाए, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं, सॉल्यूशन बोलते हैं, उसी को आप सॉल्यूशन बोलते हैं। ठीक है, अब आपने देखा होगा कि जब हम वन इक्वेशन, वन इक्वेशन को सॉल्व कर रहे थे, वन इक्वेशन को सॉल्व कर रहे थे, जैसे सपोज किया हमने कि हम लिखे थे अगर x plus y is equal to two लिख दिए, x plus y is equal to two लिख दिए, तो x और y की जहाँ हम क्या-क्या रख सकते हैं, x और y की जहाँ हम क्या-क्या रख सकते हैं, हम इसी का तो ग्राफ बना रहे थे, linear equation in two variables का ही तो ग्राफ बना रहे थे। तो ग्राफ पर आने वाले जितने भी पॉइंट्स थे वो सब क्या थे, इस linear equation in two variables के सॉल्यूशंस थे। यानी ग्राफ पे कितने पॉइंट आ रहे थे, बहुत सारे ढेरों पॉइंट आ रहे थे। यानी linear equation in two variables में अगर हम एक इक्वेशन के सॉल्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो उसके कितने सॉल्यूशन होते हैं, इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस होते हैं। ठीक है, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होते हैं उसके। कितने सॉल्यूशन, इनफाइनाइट सॉल्यूशन। क्योंकि जब हम ग्राफ बना रहे थे तो आपने देखा होगा ग्राफ कहाँ तक जा रहा था किसी को नहीं मालूम। हम ग्राफ के आगे पीछे एरो क्यों लगा रहे थे, क्योंकि ग्राफ कहाँ तक जाएगा ये किसी को नहीं मालूम है, कहाँ से चला है ये भी किसी को नहीं मालूम है। ठीक है, तो ग्राफ अंत से चला है, मतलब अंत से चला है और अनंत तक जाएगा। ठीक है, और उस ग्राफ पर जितने भी, अ, कोऑर्डिनेट्स आ रहे हैं वो सब, वो सब उस ग्राफ, उस ग्राफ पे आने वाले जितने भी कोऑर्डिनेट्स हैं वो सब लीनियर इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। यानी कि कितने सॉल्यूशन होंगे, अगर इसके सॉल्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाए तो सबसे पहले आप इसका ग्राफ बनाएंगे। ठीक है, इसका ग्राफ बनाएंगे। अब जैसे हम ग्राफ बना के दे रहे हैं आपको, x की जहाँ ज़ीरो रखते थे रख दिया ज़ीरो, y की वैल्यू कितनी आई टू, Y की वैल्यू कितनी आई, टू। अब ये डिब्बे में हो गया बंद, ठीक। अब हम रखते थे y की वैल्यू ज़ीरो, y की वैल्यू ज़ीरो रखते थे, x की वैल्यू क्या आ गई, टू। ये दूसरा डिब्बा आपका तैयार हो गया, ठीक है। तो आपको देखिएगा यहाँ पर क्या मिल गया, एक पेयर ऑफ, एक पेयर ऑफ वैल्यू ये मिल गई, एक पेयर ऑफ वैल्यू ये मिल गई, यहाँ पे दो पेयर ऑफ वैल्यू मिल गई। कम से कम दो पेयर ऑफ वैल्यूज़ हमको चाहिए होती हैं जब हम किसी इक्वेशन का ग्राफ बनाते हैं, तो कम से कम हमें two pair, two pair of, two pair of solution की ज़रूरत होती है, टू पेयर ऑफ सॉल्यूशन की हमको ज़रूरत होती है, तभी हम ग्राफ बना पाते हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है सारी बातें। तो हम इसका ग्राफ बनाते हैं, देखिएगा y axis, x axis, one two three four five, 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 कुछ भी, ठीक है। तो one two three four five, one two three four five, ठीक, minus one minus two minus three minus four minus one minus two minus three minus four minus five, ठीक। तो ज़ीरो कॉमा टू यहाँ पर है, ठीक। अब टू कॉमा ज़ीरो, क्योंकि ये क्या है, ज़ीरो कॉमा टू, पहले एक्स लिखते हैं तो ये क्या है, टू कॉमा ज़ीरो, तो टू कॉमा ज़ीरो ये है, ज़ीरो कॉमा टू कहाँ पे है, ये ज़ीरो कॉमा टू यहाँ पे है, ये टू कॉमा ज़ीरो है। इसको आप मिला दिए, इसको आप मिला दिए, अब ये नीचे तक गया, ये ऊपर तक गया, ठीक, ये ऊपर तक गया, ये स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, ठीक है। तो ये इस इक्वेशन का ये ग्राफ है। तो इस ग्राफ पर आने वाले जितने भी पॉइंट हैं, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी देखिएगा, ये भी देखिए, ये भी इसका सॉल्यूशन है, इसको सेटिस्फाई कर रहा है इस इक्वेशन को। पेयर ऑफ वैल्यू जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करे वही उसका सॉल्यूशन होता है। तो ये सारी इस ग्राफ पर आने वाली सभी वैल्यूज़, ये भी आ रहा है, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये सभी वैल्यूज़ जो इस ग्राफ पर आ रहे हैं, ये सब उस लीनियर इक्वेशन के क्या है, सॉल्यूशन। यानी अगर आप देखिए यहाँ पर जीरो कामा जीरो कामा टू आ रहा था तो जीरो कामा टू इसको सेटिस्फाई करेगा, यहाँ पे जीरो रखेंगे, यहाँ पे टू रखेंगे, टू आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर टू कामा जीरो आ रहा था, अब आपने यहाँ पर क्या रखा, टू, यहाँ पे रखा जीरो, तो इसको सेटिस्फाई कर रहा था। आप देखिएगा आपको यहाँ नहीं दिख रहा होगा तो आप देखिएगा one comma one, one comma one, one यहाँ पे रखेंगे, वन यहाँ पे रखेंगे, वन प्लस वन टू, इसको सेटिस्फाई करेगा। तो इस पे आने वाले जितने भी पॉइंट्स हैं, कितने पॉइंट्स आएंगे, इनफाइनाइटली मेनी पॉइंट्स आएंगे इस ग्राफ पेपर, इस ग्राफ पर, और वो सब उसके सॉल्यूशन होंगे। तो linear equation in one variables के कितने सॉल्यूशन होंगे, इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे।
लीनियर इक्वेशन लिख लीजिए, linear equation in two variables, in two variables, in two variables, linear equation in two variables have infinitely, infinitely many solutions. कितने सॉल्यूशन होंगे? मेनी सॉल्यूशंस, ठीक है, इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे, ठीक है, इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस होंगे उसके। यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं, ठीक है, यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं। चलिए अब ये जो बात थी वो एक इक्वेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से थी। किस, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से? एक इक्वेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो कोई भी अगर एक इक्वेशन आपका लिखा है टू वेरिएबल का, तो उसका कितना सॉल्यूशन होगा, उसका कितना सॉल्यूशन होगा, उसका आपका इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन होगा, ठीक है, अगर एक इक्वेशन की बात कर रही है। अब हम बात करेंगे एक इक्वेशन नहीं, दो इक्वेशन के बारे में, क्योंकि आपको दो इक्वेशन सॉल्व करना होता है कई दफ़ा, ठीक है, तो दो इक्वेशन भी आपको हम बता दे रहे हैं यहीं पर। Pair of linear equations, pair of linear equations in two variables, in two variables, ठीक है। जैसे, जैसे अगर हमको एक स्टैंडर्ड फॉर्म में हम लिख रहे हैं कि a one x plus b one y plus c one is equal to zero, ये एक इक्वेशन है। क्या है? एक इक्वेशन, ठीक है। पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन के सॉल्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं। अगर एक इक्वेशन है तो उसके कितने सॉल्यूशन होंगे? इनफाइनाइटली मेनी। अब देखिएगा दो इक्वेशन है तो उनके क्या सॉल्यूशन होंगे, ठीक है। A two x plus b two y plus c two is equal to zero, ठीक है। अब इसके कितने सॉल्यूशन होंगे ये आपको जानना है, ठीक। One second, one second, let me check, सारी चीज़ें क्लियर हैं।
तो सारी चीज़ें आपको क्लियर हैं, रिकॉर्डिंग रुकी नहीं थी,
रिकॉर्डिंग रुकी तो नहीं है? ठीक है।
देखना पड़ जाता है कई बार और डिस्टर्बेंस भी होती रहती थोड़ा बहुत। तो देखिए ये बहुत ही मेहनत से लेक्चर रिकॉर्ड हो पाता है, क्योंकि आसपास इतनी डिस्टर्बेंस होती है और बगल में ही हमारे, हमारे रूम के जस्ट बगल में ही रोड है, तो कितने ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट होते हैं, फिर भी हम बहुत सारे नॉइज़ को कैंसिल करने की कोशिश करते हैं और कामयाब भी हो पाते हैं। 99% हम लोग कामयाब हो पाते हैं। लेकिन आप समझिए ये लेक्चर बहुत ही मेहनत और मशक्क़त से बनाया जाता है, आप इसका बेनिफिट लीजिए, ठीक है। ये आप लोग को लगता होगा वहाँ पे बैठे बैठे कि कितने आसानी से आप पढ़ ले रहे हैं, लेकिन हम लोग जितने मुश्किल से बनाते हैं हम लोग जानते हैं बहुत मुश्किल होती है लेक्चर को रिकॉर्ड करने में खासकर, और उसके बाद अपलोड करने में तो उस और भी ज़्यादा दिक्कत होती है, ठीक है। अब देखिएगा, इस अगर हमारे पास दो equation, linear equation of two variables के पेयर ऑफ इक्वेशन हमारे पास मौजूद है इन दोनों का, ठीक। तो अब हमारे पास एक्स और वाई की जो वैल्यू होगी जो दोनों को सेटिस्फाइज करेगी, एक्स और वाई की जो वैल्यू होगी, तो value of x and y which satisfied both the equation, ठीक है, तो वो सॉल्यूशन होगा, ठीक है। तो pair of, pair of values, value या फिर वैल्यूज, अब यहाँ पर देखिए वैल्यू या फिर वैल्यूज हो जाएगा, पेयर ऑफ वैल्यू भी आ सकती है, एक ही भी आ सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है, और नहीं भी हो सकता है, ये भी बात है, ठीक है। पेयर ऑफ वैल्यूज और वैल्यू और values of x and y which satisfies, which satisfies both equation, आप दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाइज होना जरूरी है, अब दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाइज होना जरूरी है। अब देखिए, अब देखिए कंडीशन लिखिए, conditions, conditions first for unique solution, for unique solution, unique solution यानी हमें एक्स और वाई की, देखिए पहले क्या मिल रहा था इनफाइनाइट सॉल्यूशन, अब देखिए यहाँ पर यूनिक सॉल्यूशन पॉसिबल हो सकता है, यानी एक्स और वाई की, एक्स के मान लिया वन, वन आई वैल्यू, वाई की टू आई, तो वन कामा टू, बस वन कामा टू ही इसका सॉल्यूशन होगा, ठीक है, इन दोनों का वन कामा टू ही सॉल्यूशन होगा, उसके अलावा कोई और सॉल्यूशन नहीं होगा, that is called unique solution, ठीक है, यूनिक सॉल्यूशन, उसके अलावा कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, ठीक है, एग्जाम्पल है। तो यूनिक सॉल्यूशन कब पॉसिबल होता है, देखिएगा तब पॉसिबल होता है जब A one upon A two does not equals to B one upon B two,
ठीक, जब A one upon A two does not equals to B one upon B two होते हैं तब आपका क्या होता है, यूनिक सॉल्यूशन। ठीक है, फॉर द यूनिक सॉल्यूशन आपके लिए A one upon A two does not equals to B one upon B two होना चाहिए। ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी स्टूडेंट को? ठीक है, और यूनिक सॉल्यूशन कब होगा, जब इनके और इनके दोनों द्वारा बनने वाली जो लाइंस हैं, स्ट्रेट लाइंस हैं, वो क्या करेंगी, इंटरसेक्ट करेंगी, तभी यूनिक सॉल्यूशन मिलेगा। ठीक है, इंटरसेक्टिंग लाइंस लिख लीजिए, इंटरसेक्टिंग लाइंस, इंटरसेक्टिंग लाइंस। ठीक है, इंटरसेक्टिंग लाइंस, कैसी लाइंस, इंटरसेक्टिंग लाइंस। ठीक है, अगर यूनिक सॉल्यूशन चाहिए अगर आपको तो A one upon A two should not be equal to B one upon B two होना चाहिए, तब ये दोनों लाइनें एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी और जिस पोजीशन पे इंटरसेक्ट करेंगी वही पोजीशन, वही कोऑर्डिनेट इनका जो है यूनिक सॉल्यूशन कहलाएगा। इसीलिए हम इनको इंटरसेक्टिंग लाइंस भी बोलते हैं, इन दोनों लाइंस को इंटरसेक्टिंग लाइंस भी बोलते हैं अगर ऐसी कंडीशन आई तो। Second, second for no solution, for no solution, यहाँ पे यूनिक सॉल्यूशन था, अब आपका आ गया है for no solution. No solution के लिए क्या होनी चाहिए कंडीशन, वो आप देख लीजिए। A one upon A two equals to B one upon B two and should not equals to C one upon C two, तब आपको कोई सोल्यूशन नहीं मिलने वाला है, यानी दोनों लाइंस, यानी कोई सोल्यूशन नहीं मिलेगा, यानी ये इनके द्वारा बनने वाली लाइन और इसके द्वारा बनने वाली लाइन दोनों ही लाइन पैरेलल होगी, कहीं पर मिलेगी नहीं, इसलिए नो सोल्यूशन। ठीक है, नो सोल्यूशन या पैरेलल लाइन की कंडीशन भी कहते हैं इसको, पैरेलल लाइंस की कंडीशन भी बोलते हैं, पैरेलल लाइंस। ठीक, ठीक है, अब देखिए third, for infinite, infinite solutions, for infinite solutions, infinite solutions, जैसे आपका इनफाइनाइट सॉल्यूशन कब आता था, जब एक स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन लिखते थे तो उसकी जो सॉल्यूशन आती थी वो इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस आता था। तो यहाँ पर भी ठीक वही तरीका है कि जब इन दोनों इक्वेशंस, ये दोनों इक्वेशंस में क्या होगा, इन दोनों इक्वेशंस, ये जो दोनों इक्वेशन है इनमें इनफाइनाइट सॉल्यूशन कब आएगा, उसकी कंडीशन देख लीजिए आप। कंडीशन क्या है, A one upon A two is equals to B one upon B two is equals to C one upon C two. तो ये कंडीशन है फॉर इनफाइनाइट सॉल्यूशन, यानी कि हमने क्या किया, इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन में हमने किसी सेम नंबर से मल्टीप्लाई किया, सेम नंबर से मल्टीप्लाई किया। हमने बताया था कि इक्वेशन में सेम नंबर से मल्टीप्लाई करने पर ग्राफ नहीं बदलता, यानी ये दोनों लाइनें मिलकर भी एक लाइन हो गई, ये दोनों लाइनें मिलकर भी एक लाइन हो गई, दोनों लाइंस एक दूसरे के ऊपर चढ़ गई, कोइंसिडेंट हो गई। क्या हो गई? कोइंसिडेंट हो गई, इसलिए इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन मिल गए। ठीक है, ये दोनों लाइनें मिलकर भी एक लाइन ही बना पाई, इसलिए इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन। और दोनों लाइनें कैसी लाइन है? कोइंसिडेंट लाइन। तो कंडीशन ऑफ कोइंसिडेंट लाइंस भी बोलते हैं, कोइंसिडेंट, कोइंसिडेंट लाइंस भी हम लोग बोलते हैं। ठीक है, यहाँ तक किसी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है बताइए, कहीं कोई दिक्कत? अब हम तीनों का एक एक एग्जाम्पल आपको करके दिखाएंगे कि कैसे यूनिक सॉल्यूशन आता है और कैसे यूनिक सॉल्यूशन मीन्स दोनों लाइनें कहीं ना कहीं पर इंटरसेक्ट करेंगी, और नो सॉल्यूशन में दोनों लाइनें पैरेलल हो जाएंगी, कहीं पर भी इंटरसेक्ट नहीं करने वाली हैं। इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस में दोनों, दोनों, दोनों लाइनें में सब समझ रहे हैं ना आप, इन दोनों इक्वेशन के द्वारा बनने वाली लाइंस की ही बात हो रही है, इन दोनों इक्वेशन के द्वारा बनने वाली लाइंस की ही बात हो रही है। वो दोनों लाइंस एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाएंगी, कोइंसिडेंट हो जाएंगी, तो इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसमें आगे बढ़ते हैं और हम तीनों का एक एक एग्जाम्पल आपको करके दिखाएंगे। सेटिस्फाई, आ, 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 आई, आ, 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 आई, आ, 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 आई। तीनों का एक एक एग्जाम्पल हम आपको करके दिखाएंगे, आप टेंशन मत लीजिए, किसी तरह की कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है आपको, मेरे रहते टेंशन फ्री रहिए आप, हमको सारी टेंशन लेने दीजिए, ठीक है ना। सारी चीज़ें क्लियर हैं यहाँ तक, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना, है ना? सारी चीज़ें क्लियर हैं कि नहीं? जैसे इंटरसेक्टिंग लाइंस के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, तो अगर हम एक एग्जांपल लेते हैं, पहला example two x plus y is equals to one, ऐसे लिख देते हैं, two x plus y is equals to one. अब यहाँ पर लिख देते हैं x plus two y is equals to two, ऐसे ये दो हमने इक्वेशन ले लिए। अब इन दोनों इक्वेशंस का जो ग्राफ होगा वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगा, ठीक है, उन दोनों को इंटरसेक्ट करेगा, इसलिए इंटरसेक्टिंग लाइंस भी इनको बोलते हैं। अब देख लीजिए, ग्राफ बनाइए, तो इसका जो ग्राफ बनेगा देखिए,
ठीक, one two three four five, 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 ठीक, one two three four five, one two three four five, ठीक, minus one minus two minus three minus four minus five, ठीक, minus one minus two minus three minus four और माइनस फाइव, ठीक है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है? अब ग्राफ बनाते हैं तो पहले equation two x plus y is equal to one का ग्राफ बनाते हैं। तो x की जहाँ हमने रखा ज़ीरो तो y की वैल्यू आ गई वन, तो ये हमको मिल गया एक। अब हमने y की जहाँ रखा ज़ीरो तो x की वैल्यू हमको मिल गई वन बाई टू। क्या मिल गई? वन बाई टू। तो पहला है zero comma one, zero comma one, तो यहाँ पर है आपका ये, ठीक। अब आपका दूसरा है one by two comma zero, तो वन बाई टू यहाँ पे है और कॉमा ज़ीरो ये है, ठीक है। तो इनके द्वारा जो बनने वाली जो लाइंस हैं वो ऐसे कुछ जाएंगी, ठीक, कुछ ऐसे जाएंगी, ठीक है, कुछ ऐसे जाएंगी। अब इसमें देख लीजिए दूसरे वाले में, दूसरे वाले में देखिए, यानी x plus two y is equal to two, इसमें आप देखिए तो क्या होगा, x की यहाँ ज़ीरो रखेंगे तो x की जहाँ हमने रखा ज़ीरो तो y की वैल्यू आ गई कितनी, वन, ठीक है। y की वैल्यू अगर हमने रखा ज़ीरो तो x की वैल्यू क्या आ गई, टू, x की वैल्यू आ गई कितनी, टू। यहाँ तक क्लियर है सारी चीज़ें, यहाँ तक क्लियर है। One second one second one second one second, yes no problem, कोई बात नहीं, थोड़ा सा चीज़ें गड़बड़ हो गई हैं यहाँ पर। ओके, कनेक्शन सही है, रिकॉर्ड हो रहा है उधर, सही से चल रही है रिकॉर्डिंग, ओके ठीक, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा वायर बच गया था। X is equal to zero और y is equal to one, zero comma one, zero comma one यहाँ पर है, ठीक। लेकिन यहाँ पर देखिए टू कॉमा ज़ीरो कहाँ पर है, टू कॉमा ज़ीरो ये है, ठीक। अब ये दोनों लाइंस देखिएगा, देखिए एक लाइन क्या है ये, ठीक, एक लाइन क्या है ये, ठीक है। ये दोनों लाइन से आपको दिख रही हैं, दोनों लाइन दिख रही है, ये कर्व थोड़ा सा लग रहा है लेकिन ये स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, टेंशन मत लीजिएगा, टेंशन मत लीजिएगा। तो आपको दिख रहा होगा कि दोनों लाइनें इंटरसेक्ट करती हुई नज़र आ रही हैं, इंटरसेक्ट <coughs> करती हुई नज़र आ रही हैं।
और इंटरसेक्ट कर भी कहाँ रही हैं, आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा जीरो कामा वन यहाँ पर इंटरसेक्ट कर रही हैं। तो इन दोनों इक्वेशन का जो सोल्यूशन आया है वो यही आया है, जहाँ पर इंटरसेक्ट करेंगी वही दोनों इक्वेशन का सोल्यूशन भी होगा जीरो कामा वन, यानी x की वैल्यू ज़ीरो और y की वैल्यू वन। यहाँ पर आप देख भी रहे होंगे कि x ज़ीरो और y की वैल्यू वन इसको भी सेटिस्फाई करेगा, x ज़ीरो वाई वन इसको भी सेटिस्फाई करेगा। यहाँ पर आपने रख के भी देखा x ज़ीरो वाई वन इसको सेटिस्फाई किया, x ज़ीरो वाई वन इसको भी सेटिस्फाई किया। तो फॉर्चुनेटली हमको जो है यही पॉइंट भी मिल गया, जो इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन वाला पॉइंट था वो भी हमको मिल गया। हम यहाँ पे बताना इतना चाहते थे कि अगर, अगर देखिएगा यहाँ पर ए वन अपॉन, यहाँ पे A one upon A two does not equal to B one upon B two है, ठीक, तभी ऐसा पॉसिबल हुआ कि दोनों लाइनें इंटरसेक्ट करती हैं। और जब इंटरसेक्ट करती हैं, जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती हैं वही, वही उन दोनों पेयर ऑफ इक्वेशन का क्या होता है, सॉल्यूशन होता है। यही इनका सॉल्यूशन भी है, यही इनका क्या है, सॉल्यूशन भी है, ठीक है। अब A one upon A two क्या था यहाँ पे, टू अपॉन वन, ठीक, टू अपॉन वन, और वो डज नॉट इक्वल टू है वन अपॉन टू, ठीक है, does not equal to one upon two, तभी ऐसा लाइन मिलेगी हमको, इंटरसेक्टिंग लाइंस तभी मिल पाए, अदरवाइज नहीं मिल पाती, ठीक है। अब एक और हम एग्जांपल लेते हैं, चलिए एग्जांपल नंबर टू ले लिए, एग्जांपल नंबर टू ले लिए हम लोग, और टू एग्जांपल्स में हम लोग लिए three x plus y is equal to, is equal to three ले लिए, चलिए इक्वल टू थ्री ले लिए, ठीक। और देखिएगा, और यहाँ पर हमने ले लिया x x प्लस या one upon x plus y by three ले लिए, x plus y by three is equal to one ले लिए। अगर ऐसा ले लिए तो क्या हुआ, तो क्या हो गया यहाँ पर देखिएगा। सबसे पहले हम लोग निकालते हैं A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two, ये निकालते हैं उससे पहले। तो A one upon A two means three upon one, ठीक है, और B one upon B two means y यहाँ पर है, वाई का coefficient one, one upon one by three that is equal to three upon one फिर से आ गया, one upon one by three that is three upon one फिर से आ गया, C one upon C two यहाँ पर थ्री अपॉन वन वो भी दिख रहा है, थ्री अपॉन वन वो भी दिख रहा है।
यानी तीनों इक्वल हैं, A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two, तीनों क्या हैं, आपस में इक्वल हैं। तीनों अगर आपस में इक्वल है तो दोनों इक्वेशन के द्वारा बनने वाली जो लाइन होगी वो सेम लाइन होगी, कोइंसिडेंट लाइन होगी। कैसी होगी? कोइंसिडेंट लाइन होगी, ठीक, कोइंसिडेंट लाइन होगी। यहाँ तक सारी चीज़ समझ में आ रही हैं। हमने दोनों इक्वेशन लिया, A one A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two की वैल्यू निकाली, तीनों आपस में इक्वल हैं और तीनों आपस में इक्वल होते हैं तब क्या होता है, तब दोनों जो लाइनें होती हैं एक दूसरे को कोइंसिडेंट करती हैं, एक दूसरे पर ओवरलैप करती हैं, ठीक है, ओवरलैप करती हैं। अब आप देखिएगा कि हम इनका दोबारा से यहाँ पर ग्राफ बना दे रहे हैं, हम ग्राफ बना दे रहे हैं आपका, ठीक, हम आपका ग्राफ यहाँ पर बना दे रहे हैं, टेंशन नहीं लेने का। ग्राफ हम आपका बना रहे हैं यहाँ पर। ये आपका है वाई एक्सिस, ये है आपका एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये X axis, one two three four five, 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 ठीक, one two three four five, ठीक, minus one, minus two, minus three, minus four, minus, minus one यहाँ है, minus two, minus three, minus four, minus five, ठीक। चलिए ये हो गया आपका। अब देखिएगा, पहले इसका ग्राफ बनाते हैं, इसका ग्राफ पहले इसका ग्राफ बनाते हैं। तो हमने x की जहाँ रखा ज़ीरो, x की जहाँ जब ज़ीरो रखा तो y की वैल्यू आ गई कितनी, थ्री, y की वैल्यू कितनी आ गई थ्री, यानी ज़ीरो कॉमा थ्री, यहाँ पर हमको ये पॉइंट मिल गया, ठीक है। अब आइए देखिए, अब y की वैल्यू ज़ीरो रखा, y की वैल्यू ज़ीरो रखी तो x की वैल्यू कितनी आ गई, x की वैल्यू आ गई वन, x की वैल्यू आ गई वन, यानी वन कॉमा ज़ीरो। x पहले लिखते हैं, याद रखिएगा x पहले लिखते हैं, तो वन कॉमा ज़ीरो आपका यहाँ पर हो गया, ठीक। तो ये लाइन आपकी मिली, ये लाइन आपकी मिली, ठीक, ये लाइन आपकी मिली। अब इसका ग्राफ बनाते हैं, इसका ग्राफ बनाते हैं। देखिएगा हमने यहाँ पर x की वैल्यू रखी ज़ीरो, x की वैल्यू जैसी रखी ज़ीरो, तो y की वैल्यू आ गई क्या थ्री, y की वैल्यू आ गई क्या थ्री, y की वैल्यू आ गई थ्री, आराम से, ठीक। अब देखिएगा
अब हम y की वैल्यू रखते हैं ज़ीरो, y की वैल्यू रखें ज़ीरो तो x की वैल्यू क्या आ गई वन, x की वैल्यू क्या आ गई वन, यानी सेम सेम यही दोनों सेम चीज़ें यहाँ पर मिल गई, यानी ये दोनों लाइनें ओवरलैप कर रही हैं, एक दूसरे को कोइंसिडेंट कर रही हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि कंडीशन भी ऐसा ही हमको बता रही है, ओवरलैप कोइंसिडेंट, कोइंसिडेंट हो रही हैं, कोइंसिडेंट दोनों लाइनें एक दूसरे को कोइंसिडेंट क्यों हो रही है? क्योंकि A one upon A two equals to B one upon B two equals to C one upon C two है, इसलिए दोनों इक्वेशन के द्वारा बनने वाली जो लाइंस हैं, बनने वाली जो लाइंस हैं वो कैसी हैं? कोइंसिडेंट हैं, ओवरलैप कर रही हैं, इसलिए इन दोनों इक्वेशन का जो सोल्यूशन है ये पूरा लाइन इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस है। इस लाइन पर आने वाले जितने भी पॉइंट्स हैं वो सब इनके सॉल्यूशन हैं, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस हैं इनके, क्या हैं? इनफाइनाइट सॉल्यूशंस, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस। ठीक, यहाँ तक किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है बताइए, किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है बताइएगा, किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है। अब हम इधर वाला रब कर रहे हैं, देखिएगा ज़रा ध्यान से, देखिएगा ज़रा आप लोग ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिए। अब हम लोग नो सोल्यूशन वाले पे थोड़ा सा बात कर लेते हैं, नो सोल्यूशन का ग्राफ बना लेते हैं। किसका ग्राफ? नो सोल्यूशन का ग्राफ बना लेते हैं, है ना। नो सोल्यूशन का हम लोग ग्राफ बना लेते हैं। One second, one second, camera, okay, everything is clear to you, but the wire is cutting परेशान, ठीक, वायर परेशान करता है थोड़ा सा, कोई बात नहीं, क्लियर है सारी चीज़ें, ओके। अब हम नो सोल्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर लेते हैं। थर्ड, थर्ड नो सोल्यूशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग क्या करेंगे, बात करेंगे। Two x plus y is equal to one, जैसे था वैसे हमने लिख दिया। अब हम लिखेंगे, अब हम लिखेंगे x plus x plus one by two y या y by two equals to equals to four, equals to four, ऐसा हमने लिख दिया, इक्वल्स टू फोर। ठीक, अब हम A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two की चर्चा कर लेते हैं। तो A one upon A two means two upon one, that is two upon one. B one upon B two means, B one upon B two means one upon one by two, that is also two upon one. C one upon C two means one by four, one by four. यानी ये दोनों तो इक्वल हैं, ये इक्वल नहीं है, ये दोनों इक्वल हैं, ये दोनों इक्वल नहीं है। ये कंडीशन किसकी थी? ये नो सोल्यूशन की कंडीशन थी, कंडीशन ऑफ पैरेलल लाइंस की कंडीशंस थी। ठीक है, कंडीशन ऑफ पैरेलल लाइंस थी। अब हम पहले इसका ग्राफ बना लेते हैं।
X की वैल्यू हमने रखा ज़ीरो, x की वैल्यू हमने रखी ज़ीरो, तो y की वैल्यू क्या आ गई वन, y की वैल्यू क्या आ गई वन, ठीक। अब हमने y की वैल्यू रखी यहाँ पर ज़ीरो, तो x की वैल्यू क्या आ गई फोर, x की वैल्यू क्या आ गई फोर। अब हम इसी में बना दें, ये ज़ीरो कॉमा वन है, इसी में बना दें, इसी में, चलिए इसी में बना देते हैं, थोड़ा सा मॉडिफाई करके इसी में बना देते हैं हम लोग। ओके, फोर फाइव वन, ठीक। अब हम इसमें बनाते हैं zero comma Y, zero comma one यहाँ पर होगा, ये है ज़ीरो कॉमा वन। अब यहाँ पे फोर कॉमा ज़ीरो, एक्स पहले लिखा जाता है, फोर कॉमा ज़ीरो यहाँ पर है, ठीक। तो ऐसे कुछ लाइन हमको दिखी, ऐसी कुछ लाइन हमको यहाँ पर दिख गई, ठीक है, ऐसी कुछ लाइन हमको दिखी यहाँ पर, ठीक। अब देखिएगा, अब इसका ग्राफ बनाइए, अब इसका ग्राफ बनाइए। हमने इसमें रखा x is equal to zero, इसमें रखा एक्स जीरो, तो y की वैल्यू कितनी आ गई फोर टू ज़ा एट, y की वैल्यू कितनी आ गई एट, ठीक। अब इसमें y की वैल्यू रखी ज़ीरो, तो x की वैल्यू कितनी आ गई फोर, x की वैल्यू कितनी आ गई फोर, ठीक है। तो पहला क्या है ज़ीरो कॉमा एट, तो ये तो काफ़ी ऊपर तक जा रहा है, हम इसको ऊपर कर लेते हैं, चलिए, ठीक, five six seven eight, six seven eight, ठीक, तो एट यहाँ पर आ गया पहला ज़ीरो कॉमा एट। अब देखिएगा नीचे क्या है फोर कॉमा ज़ीरो, तो four comma zero, one second one second one second, हमने यहाँ पर रखा क्या y की वैल्यू ज़ीरो, तो x की वैल्यू आ गई फोर, तो four comma zero, one second one second, तो यहाँ पर कहीं गलती हो रही है ना, तो हमने यहाँ पर सॉरी यहाँ पर y इक्वल टू ज़ीरो, ये पहले क्वेश्चन का था y इक्वल टू ज़ीरो का, तो x की वैल्यू कितनी आई थी यहाँ पर वन बाई टू होगा, y की वैल्यू ज़ीरो की तो x की वैल्यू कितनी आएगी वन बाई टू, x की वैल्यू कितनी आएगी वन बाई टू, कितनी आएगी, वन बाई टू, ठीक। तो y तो यहाँ पर सही है, इसको ग्राफ को भी आपको बदलना होगा, कोई बात नहीं, मिस्टेक तो होती है। यही उम्र है कर ले, यही उम्र है कर ले, गलती से मिस्टेक, गलती से मिस्टेक, गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले, गलती से मिस्टेक। तो आपका ये एक पॉइंट मिल गया, ठीक है। अब आप देखिए one by two comma zero है, तो one by two comma zero यहाँ पर है, ठीक। तो आपका जो ये मिला पॉइंट, ये है आपकी स्ट्रेट लाइन वो, ठीक, वो स्ट्रेट लाइन आपकी ये है, ठीक। अब यहाँ से देखिए क्या मिल रहा है, यहाँ से एट ज़ीरो कॉमा एट, तो यहाँ पर ये हो गया। अब फोर कॉमा ज़ीरो, तो फोर कॉमा ज़ीरो ये है, ठीक। स्केल इतनी बड़ी हमारे पास नहीं है, आपको दिखना चाहिए सही तरीके से कि पैरेलल आपको सही तरीके से दिखना चाहिए, सही तरीके से आपको पैरेलल दिखना चाहिए। तो पहले हम इसको डॉट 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 से मिला लें, ठीक। अब देखिएगा ये इसकी लाइन होगी, ठीक। अब ये दोनों लाइनें आपको पैरेलल दिख रही होंगी, पैरेलल दिख रही होंगी, ये दोनों लाइनें कहीं पर काट नहीं रही हैं, कहीं पर इंटरसेक्ट नहीं कर रही हैं, इसलिए इनका इंटरसेक्ट करती हैं तो कोई यूनिक सोल्यूशन मिलता, एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाती तो क्या होता, कोइंसिडेंस लाइन होती, इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस होता। तो ये दोनों लाइनें हो गई पैरेलल, कहीं पर कट कर नहीं रही हैं, तो इनका क्या आएगा, नो सोल्यूशन। ये पैरेलल लाइंस हैं और नो सोल्यूशन, पैरेलल लाइंस है और पैरेलल लाइंस क्यों हुआ, parallel lines no solution, no solution, ठीक, parallel lines and no solution. ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि आपका A one upon A two equals to B one upon B two does not equals to C one upon C two था, इसलिए दोनों लाइनें कैसी आ गई आपकी, दोनों लाइनें इसीलिए आपकी कैसी आई हैं, पैरेलल लाइंस आई हैं। दोनों लाइनें आपकी कैसी आई हैं, पैरेलल लाइंस आई हैं, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत है किसी भी स्टूडेंट को बताएं हमको, यहाँ तक किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत है कहीं से भी? बहुत ज़्यादा आवाज़ क्रिएट हो रही है, बहुत ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट हो रही है, सॉरी फॉर द नॉइज़। थोड़ा सा रोड है सामने, बड़ी दिक्कत होती है, मैं आपको बता रहा हूँ, इट्स रियली बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए। जो रास्ता है ना बहुत डिस्टर्ब करता है, बहुत डिस्टर्ब करता है। और ख़ासकर जब ट्राली आती है, ट्राली जानते हैं ना आप लोग, बहुत आवाज़ करती है, हम क्या बताएं, कभी कभी तो बहुत गुस्सा लगती है। लेकिन जाने दीजिए, जाने दीजिए, इन टाली वालों को जी लेने दीजिए अपनी ज़िंदगी, इन टाली वालों को जी लेने दो अपनी ज़िंदगी। बहुत टालियाँ इधर से आती जाती हैं, गलत जगह पर मेरा घर है, है ना, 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 है ना। टाली वालों को जी लेने दो अपनी ज़िंदगी, क्योंकि हम भी जिएंगे अपनी ही ज़िंदगी, ठीक है। आम जिएंगे, हम जिएंगे अपनी ज़िंदगी, टाली वालों को जी लेने दो अपनी ज़िंदगी।
यहाँ पे क्या लिखा था, सॉल्यूशंस, इसी का पॉइंट ऑफ व्यू से बात हो रही है अभी, ठीक है। तो मेथड टू फाइंड सॉल्यूशंस, अब method to find, find solutions of, of pair of linear equations, pair of linear equations, ठीक। तो पहला मेथड है जो वो आपका होता है substitution method, substitution method, substitution method. दूसरा होता है आपका एलिमिनेशन मेथड, तीसरा होता है आपका cross multiplication method, cross multiplication method, ठीक। फोर्थ होता है आपका ग्राफिकल मेथड, क्या होता है, ग्राफिकल मेथड, ठीक। तीन तरह, चार तरह के को होते हैं, अ, सॉल्यूशन आप निकाल सकते हैं चार तरीके से किसी भी पहला ऑफ लीनियर इक्वेशन का। पहला सब्स्टिट्यूशन, दूसरा एलिमिनेशन, तीसरा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन और चौथा ग्राफिकल तरीके से आप निकाल सकते हैं। तो हम एक एग्जांपल लेते हैं और उसके ऊपर हम चारों तरीके से निकालेंगे। देखिए, x plus two y equals to minus one, ठीक, एंड थोड़ा सा और इधर लिखते हैं, x plus two y is equals to minus one, minus one, two x minus three y is equals to twelve, ये है। अब इनका सॉल्यूशन चाहिए, तो पहला आपको सब्स्टिट्यूशन से बताते हैं, बाई सब्सटीट्यूशन, सब्सटीट्यूशन, ठीक, सब्सटीट्यूशन थे। पहला सब्सटीट्यूशन थे बताते हैं। सब्सटीट्यूशन में क्या होता है कि आप पहले वाले इक्वेशन से x या फिर y की वैल्यू निकाल लीजिए और उस x या y की वैल्यू को आप दूसरे इक्वेशन में पुट कर दीजिए। जैसा आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए माइनस वन है ना, माइनस वन, माइनस वन है, सही है, माइनस वन, ठीक। तो आप यहाँ से पहले इक्वेशन से फॉर्म इक्वेशन फर्स्ट, इसको फर्स्ट नाम दे दीजिए, इसको सेकंड नाम दे दीजिए, ठीक। तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से आप देखेंगे कि जो x की वैल्यू आ रही है, x की वैल्यू वो आ रही है आपकी minus one minus two i, ये आ रही है x की वैल्यू फ्रॉम इक्वेशन वन। और इसी x की वैल्यू को आप इक्वेशन सेकंड में रख देंगे। Put this value, put this value in equation second, और इसी x की वैल्यू को, इसी x की वैल्यू को आप, इसी x की वैल्यू को आप इक्वेशन सेकंड में पुट करिए। इक्वेशन सेकंड आपका ये है, ठीक है। आप लिखेंगे टू, एक्स की value minus one minus two y, ठीक, minus three y is equal to twelve, ऐसा आपका दिया गया है। तो ये हो गया आपका माइनस टू, ये हो गया आपका minus four y minus three y is equal to twelve, equal to आपका twelve. Minus three y minus four y कितना हो गया, minus seven y, minus seven y, minus seven y, चार और तीन सात, minus seven y, minus two उधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, माइनस टू उधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, फोर्टीन, फोर्टीन। तो y की वैल्यू कितनी आ गई, fourteen upon minus seven, that is equal to minus two. तो y की वैल्यू आ गई माइनस टू, y की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू। तो y की वैल्यू आ गई आपकी माइनस टू। अब इसी y की वैल्यू को आप इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर दीजिए, put in equation first, equation first में रखेंगे तो x plus two into minus two is equal to minus one, ठीक। इसको सॉल्व कीजिए, x is equal x minus four, two two जा minus four is equal to minus one. अब इसको सॉल्व कीजिए, कितने आ रही है वैल्यू बताइए जल्दी से, जल्दी से वैल्यू बताइए कितनी आ रही है, कितनी, कितनी सॉल्व किए, कितनी आई x की वैल्यू, माइनस फोर उधर चला जाएगा, plus four minus one that is three. तो x की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पर, x की वैल्यू कितनी आ गई थ्री, y की वैल्यू आई थी माइनस टू, y की वैल्यू आई थी माइनस टू, x की वैल्यू कितनी आई थ्री। तो y की वैल्यू आई आपकी माइनस टू, x की वैल्यू आई कितनी आपकी, x की वैल्यू आई आपकी थ्री, थ्री, ठीक, थ्री।
x की वैल्यू कितनी आई आपकी? थ्री। ठीक है, तो ये सब्स्टिट्यूशन था। आप इक्वेशन फर्स्ट में से x और y की वैल्यू निकाल लीजिए। क्या निकाल लीजिए? X और y की वैल्यू निकाल लीजिए, और जैसे ही x और y की वैल्यू, x या फिर y की वैल्यू निकाल लीजिए और फिर उसी x और y की वैल्यू को आप इक्वेशन टू में पुट कर दीजिए, आपको या तो x या तो y की वैल्यू मिल जाएगी, और फिर उसी इक्वेशन, उसी x और y की वैल्यू को फिर से इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर दीजिए। यही है मेथड ऑफ सब्सटीट्यूशन। ठीक है, तो इसमें आपको करना क्या है कि सिर्फ पहले इक्वेशन में से x या y की वैल्यू निकालनी है और x और y की वैल्यू निकालने के बाद उसे जो है इक्वेशन सेकंड में पुट कर देना है, इक्वेशन सेकंड में पुट कर देना है, तो आपको x या फिर y की वैल्यू मिल जाएगी। और x और y की वैल्यू मिलने के बाद वही x या y की वैल्यू को आप इक्वेशन फर्स्ट में दोबारा से पुट कर दीजिएगा। यही है method of substitution, method of substitution यही है। अब आप देखिए, अब आप देखिए मेथड ऑफ एलिमिनेशन। देखिएगा, अ, सबसे सॉल्यूशन जो है चारों मेथड से सॉल्यूशन आपका सेम ही आएगा। एलिमिनेशन बाई, यहाँ लिख दे रहे हैं by elimination. Elimination, elimination method में क्या होता है कि हम x या y के कोफिशिएंट को, x या फिर y के कोफिशिएंट को सेम कर लेते हैं। जैसे इसमें x का कोफिशिएंट टू है, इसमें x का कोफिशिएंट वन है, सेम नहीं है। Y का कोफिशिएंट टू है, y का कोफिशिएंट माइनस थ्री है, तो हम किसी एक का कोफिशिएंट सेम कर लेते हैं। जैसे इसमें x का कोफिशिएंट टू है तो इसके भी कोफिशिएंट को टू कर लेते हैं। तो इसके कोफिशिएंट को टू करने के लिए इस पूरे इक्वेशन में टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम इक्वेशन फर्स्ट को यहाँ पर लिख रहे हैं, टू से मल्टीप्लाई करने के बाद टू एक्स मल्टीप्लाई किया, प्लस फोर वाई लिख दिया, मल्टीप्लाई किया था, इक्वल्स टू टू से मल्टीप्लाई किया था <clears throat> तो माइनस टू, माइनस टू। अब देखिए दोनों नंबर सेम आपको दिख रहे हैं, सेम दिख रहे हैं, तो हमको x काटना है, y चाहिए हमको, ठीक है, x काटना है, एक काटने के लिए तो मल्टीप्लाई किए हैं ताकि y की वैल्यू आ जाए हमारे पास, तो काटना है तो इसको सब्ट्रैक्ट कीजिए, माइनस आ गया, माइनस आ गया, प्लस आ गया, ठीक, प्लस आ गया, ये कैंसिल आउट हो गया, minus four y minus three y minus seven y, ठीक, plus two plus twelve is equal to fourteen. तो y की वैल्यू क्या आ गई आपकी, y की वैल्यू आ गई आपकी माइनस टू, y की वैल्यू आ गई आपकी माइनस टू। अब इसी y की वैल्यू माइनस टू को इसमें आप पुट कर दीजिए, तो x plus Two into minus two is equal to minus one, equal to minus one, x minus four is equal to minus one, x की वैल्यू कितनी आ जाएगी थ्री, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी थ्री, थ्री, थ्री आपका आंसर। देखिए y की वैल्यू माइनस टू, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई थ्री। वही चीज़ यहाँ से भी आई थी, वही चीज़ यहाँ से भी आएगी। कोई भी मेथड ऑफ लगा लीजिए, आपका सॉल्यूशन, आपका आंसर सेम ही आने वाला है। तो मेथड ऑफ एलिमिनेशन में क्या होता है, हम एक कोएफिशिएंट सेम कर लेते हैं, एक कोएफिशिएंट सेम कर लेते हैं, उसके बाद कोएफिशिएंट सेम करने के बाद हम उसको सब्ट्रैक्ट करके वो कोएफिशिएंट हटा देते हैं, सब कुछ वो वेरिएबल हटा देते हैं, उसके बाद वहाँ से एक्स और वाई की वैल्यू निकालते हैं, फिर पुट करते हैं, उसके बाद तो आसान चीज़ है, ठीक है। क्योंकि अगर एक आपका वेरिएबल गायब हो गया और एक ही वेरिएबल सिर्फ बचा तो आपका काम तो वैसे भी आसान हो जाएगा, ठीक है। तो बाय एलिमिनेशन का मतलब आपका इतना ही था। अब आपका है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। क्या है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन? क्या है आपका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन? क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ठीक। तो ये आपका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यही बता दे रहे हैं। स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख के इसको बताएंगे हम। ए वन एक्स जो कि आसान हो जाएगा, plus B one Y plus, plus C one equals to zero, ऐसे लिखा हुआ, ठीक। और A two, A two X plus B two Y plus C two is equals to zero लिखा हुआ है, ठीक। तो जो x की वैल्यू होगी, x की वैल्यू क्या होगी, इसको आप छुपा लीजिए, इसको आप छुपा लीजिए। B one C two minus B two C one, B one C two minus B two C one, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, ठीक है। बी वन सी टू इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किया, फिर क्या हुआ B two C one minus B two C one, उसके बाद आप A one, A, A one B two upon A one B two minus A two B one minus A two B one, ऐसे आप कर लीजिए, एक्स की वैल्यू निकल गई आपकी। और वाई की वैल्यू क्या निकलेगी, वाई की वैल्यू निकालने के लिए आप वाई वाले को छुपा लीजिए और एक्स वाले को उधर ले आइए, एक्स वाले को उधर ले आइए, क्योंकि इसके आगे चलते हैं, इसके आगे चलेंगे तो एक्स वापस से मिलेगा। तो सी वन ए टू क्या हो जाएगा, C one A two minus minus C two A one, क्योंकि अगर हम इसको उधर लिखेंगे, इसको उधर लिखेंगे सी वन ए टू आएगा, ठीक है, और सी टू ए वन आएगा, और सी टू ए वन, ठीक, upon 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 वही चीज़ रहेगी आपकी A one, A one B two, A one B two minus A two B one, यही आपकी सेम चीज़ रहेगी।
ठीक। अब आप सेम चीज़ यहाँ पर भी कर लीजिए x की वैल्यू निकालने के लिए। X की वैल्यू निकालने के लिए इसको हमने छुपा लिया, इसको हमने छुपा लिया, लेकिन एक बात ज़रा ध्यान दीजिए, यहाँ पर ध्यान दीजिए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगाने के लिए एक बात हम बता दें आपको, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगाने के लिए इक्वेशन को स्टैंडर्ड फॉर्म में होना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। तो x प्लस टू वाई, ये भूलिएगा नहीं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगाने के लिए इक्वेशन का आपका स्टैंडर्ड फॉर्म में होना बहुत ज़रूरी है, ये होना ही चाहिए। तो यहाँ पे plus one equals to zero हो गया। अब आपका यहाँ पर क्या हुआ, two x minus three y minus twelve equals to zero, ये हो गया स्टैंडर्ड फॉर्म में। अब x की वैल्यू निकालिए, x को छुपा लीजिए, बा-, माइनस बारह गुणे दो, माइनस बारह गुणे दो, ठीक, minus minus one into minus three, one into minus three upon, upon one into minus three, one into minus three, ठीक, into two into two minus two into two, ये आ गई आपकी x की वैल्यू। निकालिए कितना आया, माइनस चौबीस और minus minus plus, plus three upon तीन एकम तीन माइनस तीन, दो दूनी चार माइनस का चार, माइनस का चार कितना हो गया ये minus twenty one upon minus seven, that is कितना हो गया थ्री। एक्स की वैल्यू कितनी है आपकी थ्री, आ भी रही थी एक्स की वैल्यू थ्री, ठीक। अब देखिएगा आप y की वैल्यू निकालिए, y की वैल्यू निकालने के लिए x को उधर शिफ्ट कर देते हैं, उसको उधर शिफ्ट कर देते हैं और y को छुपा लेते हैं। तो one into one into two कितना हुआ, one into two minus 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 twelve into one, minus twelve into one upon, upon तो आपका यही रहेगा, अपॉन तो यही रहता है, ठीक है। अपॉन क्या हो जाएगा, माइनस थ्री माइनस फोर लिख दीजिए डायरेक्ट आप, ठीक है। अपॉन तो सब में यही है, क्योंकि यहाँ पर देखिए A one B two minus A two B one upon A two B two, A one B two minus A two B one, नीचे वाले तो सेम है, ठीक है। तो y की वैल्यू क्या निकल गई, दो एक कम दो, दो माइनस माइनस प्लस प्लस, तो plus twelve upon minus seven, ठीक। तो यहाँ पे हो गया फोर्टीन अपॉन माइनस सेवन, तो ये कितना हो गया माइनस टू। तो y की वैल्यू कितनी आ गई माइनस टू, y की वैल्यू कितनी थी माइनस टू। तो ये मेथड ऑफ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन है, बहुत ही आसान मेथड है, लेकिन याद रखिएगा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लगाने के लिए ज़रूरी और अहम चीज़ क्या है कि इक्वेशन का स्टैंडर्ड फॉर्म में होना बेहद ज़रूरी है, ठीक है। और ग्राफिकल मेथड तो आपको मैंने कई बार बताया, लेकिन इस क्वेश्चन के लिए भी मैं आपको ग्राफिकल मेथड बता दे रहे हैं। यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं, पहले देख लीजिए आप लोग, कहीं पर कोई दिक्कत तो आप हमें बताइए। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी भी स्टूडेंट को है नहीं होगी। चलिए अब ग्राफिकल मेथड देखिए, ग्राफिकल मेथड बहुत ही आसान है, आप तो ग्राफ बना ही चुके हैं, ग्राफ ही सीख रहे थे क्लास नाइन्थ में, स्पेशल ग्राफ ही है।
Class नाइन्थ में जो है आपका ग्राफ ही ग्राफ है, ग्राफ के पॉइंट ऑफ व्यू से ही ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, पूछे भी जाते हैं, ठीक है ना। तो ग्राफ ही हम पहले बता देते हैं आपको। ग्राफिकल, अब एक और मेथड बचा है जो है ग्राफिकल, ठीक। क्वेश्चन को हम लोग एक बार फिर से लिख लेते हैं। क्वेश्चन आपका था x plus two y is equals to minus one, ठीक, two x minus three y is equals to twelve, यही था आपका क्वेश्चन, ठीक। तो ग्राफ बना लेते हैं सबसे पहले। तो ग्राफ बनाने के लिए सबसे पहले इसका ग्राफ बनाते हैं। तो इसमें x की वैल्यू क्या रखेंगे, ज़ीरो, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, y की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन बाई टू, ठीक। अब y की वैल्यू ज़ीरो रखिए, y की वैल्यू ज़ीरो रखेंगे तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस वन, x की वैल्यू कितनी, माइनस वन, ठीक। तो ये दोनों आपकी निकल गई इसके लिए, पहले वाले इसके लिए, ठीक। आप ग्राफ बनाइए, यहाँ पर ग्राफ बना लीजिए, y axis x axis, graph दिख रहा है, लाइन सीधी नहीं बन पाई है, और सीधा सीधी लाइन खींच दें हम, थोड़ा सा कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। ये आपकी एक्स एक्सिस है, इसमें कोई डाउट, इसमें कोई डाउट, ये वो आपकी वाई एक्सिस है, क्या है आपकी वाई एक्सिस, ये आपकी क्या है, एक्स एक्सिस, ये आपकी क्या है, वाई एक्सिस, ठीक। अब तो दिख रहा होगा आपको, अब साफो साफ दिख रहा है, अब कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। One two three four five, ठीक, one two three four five, minus one minus two minus three minus four, minus one minus two minus three minus four, ठीक, कोई दिक्कत। पहला है zero comma y by two minus का, तो minus y by two zero comma ये है, ये रहा, ठीक, ये रहा।
ठीक, अब दूसरा क्या है, minus one comma zero, minus one comma zero कहाँ है, ये है। ठीक, इसके बरक्स हम लोग ग्राफ खींचते हैं, खींच दिया हमने ग्राफ। ठीक, ये ग्राफ जो है ना साफ सुथरा होना चाहिए थोड़ा, ठीक है ना, यह आपका ग्राफ बन गया। ठीक, अब देखिए दोनों, दोनों ही जो लीनियर इक्वेशन है उनके द्वा, उनके ग्राफ जहां पर कट करेंगे वही उनके सॉल्यूशन होंगे। ठीक है, क्योंकि हमने देखा है कि आपको यूनिक सॉल्यूशन मिल रहा है, यूनिक सॉल्यूशन मिल रहा है, इसका मतलब ग्राफ कट करेंगे, ग्राफ क्या करेंगे, कट करेंगे। अब दूसरे वाले के बारे में बात कर लेते हैं, इसके बारे में बात कर लेते हैं, इसके बारे में। इसमें हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, इसमें x की वैल्यू रखें जीरो, x की रहा जीरो रखें तो y की वैल्यू आ गई कितनी, माइनस फोर, y की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस फोर, ठीक, माइनस फोर। अब इसमें y की जहाँ जीरो रखें, y की जहाँ जीरो रखें तो x की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स, x की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स, ठीक, तो एक आपका ये हो गया। अब देखिए zero comma minus four, zero comma minus four यहाँ पर कहीं है, ये है आपका, ठीक, ये है आपका, ये है आपका। और दूसरा है six comma zero, six comma zero means X axis पे सिक्स, ये है, ये है सिक्स, सिक्स कॉमा ज़ीरो ये, ठीक। अब आप देखिएगा इन दोनों को आप मिलाइए, इन दोनों को आप मिलाइए, मिल रहे हैं, इन दोनों को आप मिलाइए, हमने पूरी कोशिश की है मिलाने की, ठीक है। देखिए ध्यान से, ध्यान से देखिएगा, ये आप देख रहे हैं, ये आप देख रहे हैं, ठीक। अब ग्राफ जहां पर कट कर रहे हैं वही उसका क्या है, सोल्यूशन। अब ग्राफ देखिए, ये क्या है थ्री और ये क्या है आपका माइनस टू, ये क्या है माइनस टू, यानी थ्री कॉमा माइनस टू पे कट कर रहे हैं तो थ्री कॉमा माइनस टू क्या होगा, इसका सोल्यूशन क्या होगा, थ्री कॉमा माइनस टू इसका क्या होगा सोल्यूशन, यानी x is equal to three और y is equal to minus two, y is equal to minus two इसका क्या होगा सोल्यूशन। तो ग्राफिकल मेथड से भी हमने इसका सोल्यूशन बताया। तो चारों ही मेथड हमने आपको डिस्कस कर दिए कि किसी भी linear equation, pair of linear equation की सॉल्यूशन निकालने के लिए, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन का सॉल्यूशन निकालने के लिए ये चारों मेथड यूज़ किए जाते हैं। बहुत ही आसान, बहुत ही बेहतरीन मेथड है, आप किसी भी मेथड का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, अपने सुविधा अनुसार। लेकिन सबसे अच्छा मेथड जो है, सबसे अच्छा मेथड जो होता है यूज़ करने का, वो होता है एलिमिनेशन मेथड। और आप आगे जब पहुंचते जाएंगे तो आप एलिमिनेशन मेथड ही ज़्यादातर यूज़ करेंगे, देखेंगे आप, आप खुद ही देखेंगे कि आप ज़्यादातर आप एलिमिनेशन मेथड यूज़ कर रहे हो, ठीक है। और बहुत ही अच्छा और आसान मेथड एलिमिनेशन मेथड होता है, लेकिन हमने सारे ही मेथड आपको बता दिए। और ख़ासकर ग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, ये आपका क्लास नाइन्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से ग्राफिकल सॉल्यूशन ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर समझ में आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए, ठीक है। आप लोग thank you so much. Next lecture में मिलेंगे एक और नए चैप्टर के साथ। यहाँ पर क्लास नाइन्थ का आपका पूरा जो है linear equation in two variables, ठीक है, एकदम ख़त्म हो चुका है, समाप्त हो चुका है, फिनिश हो चुका है। अब आप क्वेश्चन करते रहिए, आप मिलेंगे इंशाअल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। Thank you so much.